Hello friends, welcome to my YouTube channel Extrinsic Coaching. आज हम सॉल्व करने वाले हैं JTO LICE 2022, जो स्पेशल JTO LICE का एग्ज़ाम हुआ दिसंबर 2022 में, उसके बारे में हम बात करेंगे। इस Question Paper में आपको Important MCQs मिल जाएंगे अगर आपकी branch electronics and communication engineering है, या तो Electrical इंजीनियरिंग है, या तो Instrumentation एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग है, Information Technology इंजीनियरिंग, या तो Computer साइंस इंजीनियरिंग आपने किया हुआ है, तो इस Question Paper में बहुत ही Important MCQ जो रिपीटेडली एग्जाम में पूछते हैं, इस Question है। यहाँ पे मैं आपको बात कर दूँ, इस Question में दो पार्ट है। एक पहला पार्ट जो था वो नॉन टेक्निकल पार्ट था जिसमें 50 Question थे, और ये दूसरा पार्ट हम सॉल्व कर रहे हैं। हर एक सीरीज में हम दो दूसरा पार्ट ही सॉल्व कर रहे हैं जहाँ पे हम ओनली टेक्निकल PAPER की बात कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे टेक्निकल PAPER की बात कर दूँ, जिस लोगों ने एग्जाम दिया है जो लास्ट संडे को था, उनके लिए मैं बता दूं आपका जो पार्ट वन था, जो टेक्निकल पोर्शन था, उसमें आउट ऑफ 50 Question जो थे वो 19 Question रिपीटेड Question थे, जो इससे पहले लास्ट एग्जाम जो हुआ अगस्त में, तो सेम टू सेम वही Question पूछ लिए थे जीके के सेक्शन में, तो उसको वैसे भी सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। ऑलमोस्ट ईजी था इंग्लिश का जो था, मतलब था पोर्शन, वो भी बहुत ईजी था, तो वहाँ भी हमें बहुत डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। ऑन एन एवरेज सबके 40 मार्क जो है वहाँ से ईजिली बन रहे हैं, ठीक है। सो हम बात करेंगे टेक्निकल पार्ट की, किसने मतलब कैसे सॉल्व किया हुआ है। काफ़ी सारे मुझे डाउट पूछ रहे हैं कि सर ये गलत है, ये इस Question में क्या मतलब हम ग्रीवेंसेस जो है वो रेज कर सकते हैं। तो इन सब की जो है हम डिटेल में जो है एनालिसिस करेंगे और डिटेल में जो है वो बात करेंगे। सो इस वीडियो को पूरा देखना। आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप, आपको Important नोटिफिकेशन जो है वो मिलते रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला Question यहाँ से पूछा हुआ है वो है the CPU of computer consist of. अच्छा, दूसरा इस PAPER के एनालिसिस के दौरान मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि कितना रिपीटेड पूछा हुआ है। मतलब मैं आपको जो बता रहा था कि वो ऑलमोस्ट 50 टू 60% रिपीटेड पूछा हुआ है, वो कहाँ से पूछा हुआ है। अगर आपने मेरे पूरी लेक्चर सीरीज जो है, हाँ, प्रीवियस ईयर PAPER की वो सॉल्व की है, तो कितना एडवांटेज हुआ होगा आपको, हाँ, वो सारा एनालिसिस जो है मैं आपको करके इस Question Paper में दिखाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहला Question जो यहाँ पे पूछा हुआ है, the CPU consist of. देखो ये Question जो है ये सेम टू सेम Question पूछा था आपका JTO LICE 2016 का PAPER में। हाँ, मैंने जो मतलब नाम दिया हुआ है जिस हिसाब से, उस हिसाब से JTO LICE 2016 का जो PAPER है वहाँ पे ये सेम Question है, और वहाँ पे आंसर था ALU and control unit, क्योंकि वहाँ पे ऑप्शन में रजिस्टर नहीं था, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन है ALU and control unit, बिल्कुल ALU and control unit सिर्फ दिया है तो वो सही आंसर है, लेकिन यहाँ पे दिया हुआ ALU control unit and resistor, तो रजिस्टर जो होता है वो भी तो सीपीयू के अंदर होता है। हाँ, आपका अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट मतलब आपका एक्यूमुलेटर रजिस्टर। हाँ, काफी लोग बोल रहे हैं कि सर ALU के अंदर ही रजिस्टर होता है, लेकिन वो सिर्फ एक्यूमुलेटर रजिस्टर होता है जो अरिथमेटिक कंप्यूटेशन करने के लिए यूज होता है, ठीक है। दूसरा कंट्रोल यूनिट होता है और तीसरा आपका प्राइमरी मेमोरी होता है। अब प्राइमरी मेमोरी लिखने की जगह पे यहाँ पर रजिस्टर लिख दिया है, तो रजिस्टर भी तो एक प्राइमरी मेमोरी है। सो यहाँ पे जो ऑप्शन बी दिया हुआ है ये बिल्कुल सही आंसर है।
ठीक है, मेरे हिसाब से ये आंसर सही होना चाहिए। अगर आपको ग्रीवेंसेस उठाना है कि मल्टीपल करेक्ट आंसर दिए हुए हैं, हाँ, तो आप कह सकते हो कि यहाँ पे ALU and control unit भी होता है, लेकिन बेसिकली आप देखने जाओ तो ALU, control unit and register तीनों जो है ये सीपीयू में होता है। तो CPU consist of ALU, control unit and register, ये बिल्कुल सही आंसर है। 2016 में जो सेम Question पूछा था उस Question में वहाँ पे ऑप्शन में रजिस्टर था ही नहीं, या तो ऑप्शन में ऐसा था ही नहीं कि ALU, control unit and primary memory तीनों होता है। सो यहाँ पे ऑप्शन में क्योंकि ये दिया हुआ है तो यही सही आंसर है, जो गिवन आंसर है वो यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट Question की बात करते हैं। तो memory that communicate directly with the CPU is called. जो मेमोरी डायरेक्टली सीपीयू के साथ कम्युनिकेट करेगा वो कौन, कौन सा मेमोरी होगा आपका? मेन मेमोरी होगा। ठीक है, सो ये भी बहुत इजी Question है, होपफुली सबका सही होगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं। Stack organise computer is characterised by the instruction with. तो आपका जो स्टैक ऑर्गेनाइजेशन Computer होता है, हाँ, उसमें जनरली आप कौन सा इंस्ट्रक्शन लिखते हो स्टैक को, मतलब आपको मतलब आपका स्टैक के साथ इंटरफेस करवाना है तो आप पॉप एंड पुश लिखते हो। ठीक है, तो ये पॉप एंड पुश कैसे इंस्ट्रक्शन है? जीरो एड्रेसिंग इंस्ट्रक्शन है। हालांकि ये रिपीट्स Question है, ये सेम Question जो है आपके 2022 का PAPER जो था, मतलब मैं 2022 बोलूँगा मतलब आपका अगस्त का 2022 की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पे जो PAPER था वहाँ भी ये सेम Question पूछा हुआ था। तो यहाँ पे जो आंसर दिया हुआ है जीरो एड्रेसिंग, ये बिल्कुल ही सही आंसर दिया हुआ है। नेक्स्ट Question यहाँ पे पूछा हुआ है, parent class of all Java classes is. Parent class of all Java class जो होता है वो Java dot lang dot object होता है। देखो ये सेम Question जो है, देखो रिपीटेड Question है, उसके बारे में डिटेल Solution मैं यहाँ पे आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने पुराना जो वीडियो है जहाँ पे इस Question पूछा हुआ है वहाँ पे बता दिया है। आपको इसको देखना है तो आप देख सकते हो JTO LICE 2013 HP का जो PAPER है, हाँ, वहाँ पे मतलब हिमाचल प्रदेश का जो PAPER है वहाँ पे ये Question जो है ये पूछा हुआ है। सो वहाँ पे जाके आपको देखना है तो आप देख सकते हो। ठीक है, सेम Question है, रिपीट Question है, सेम टू सेम Question वहाँ पे पूछा था। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, the data link layer is responsible for. Data link layer जो आपका होता है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? एरर फ्री communication के लिए। डेटा लिंक लेयर मेनली क्या करता है? डेटा लिंक लेयर जो आपका होता है वो मेनली आपका एरर फ्लो, कंट्रोल फ्लो, हाँ, ये जो है मतलब आपका फ्रेमिंग जो होता है वो कहाँ पे होता है? डेटा लिंक लेयर पे होता है। So mainly error flow and control flow भी कहाँ पे होता है? डेटा लिंक लेयर पे होता है। तो बस यही पूछा हुआ है। Data link layer is responsible for an error free communication across the physical link connecting primary and secondary station within a network. तो ये भी जो Question है ये भी रिपीट्स Question है, ये भी आपका 2022 में पूछा हुआ Question है। तो यहाँ पे कौन सा आंसर करेक्ट होगा? आंसर बी जो है ये आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं।
A network interface card is a unique six byte permanent address. देखो यहाँ पे ये जो कीवर्ड है ये क्या है, सिक्स बाइट, ठीक है। सिक्स बाइट मतलब कौन सा होता है आपका, मैक होता है। इसके बारे में भी हम बहुत सारे PAPER Solution में बात कर चुके हैं। हाँ, आप बात करो तो JTO 2013 हरियाणा, हरियाणा का जो PAPER है वो हमने सॉल्व किया हुआ है, जहाँ पे हमने बताया हुआ है कि मैक जो होता है आपका 48 बिट का होता है, ठीक है। तो सेम Question यहाँ पे रिपीट पूछ लिया है। सो आप जो है होपफुली सबने सही आंसर किया होगा। इसका करेक्ट आंसर बी है और यही आंसर इसका होता है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं। Which of the following protocol pairs can be used to send and retrieve emails in that order? In that order मतलब सेंड ईमेल करने के लिए क्या यूज होता है, रिट्राइव करने के लिए क्या यूज होता है। देखो सेंड और रिट्राइव करने के लिए आपके पास, मतलब सेंड करने के लिए तो आपको पता है कि सेंड करने के लिए आपके पास एस एम टी पी होता है, ठीक है। रिट्राई करने के लिए क्या होता है, रिट्राई करने के लिए आपके पास दो प्रोटोकॉल होते हैं। एक होता है आपका पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, जिसे पॉप थ्री भी का मतलब बहुत फेमस है, हाँ, पोस्ट ऑफिस थ्री प्रोटोकॉल, और दूसरा आपका होता है I am M P protocol, ठीक है। तो इन दोनों का आप यूज़ कर सकते हो रिट्राई करने के लिए। लेकिन यहाँ पे जो ऑप्शंस दिए हुए हैं S M T P and POP three, यहाँ पे एक ही ऑप्शन ऐसा है। देखो अगर ऐसा ऑप्शन दिया होता, काफ़ी लोग बोल रहे हैं यहाँ पे कि सर I am M P भी आएगा, लेकिन I am M P जो है वो दूसरी साइड में कहीं है ही नहीं। देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे S M T P and POP three जो ऑप्शन दिया हुआ है ये बिल्कुल सही आंसर है और यही जो है आंसर आएगा, ठीक है। ये जो Question है, इस Question में आपको बता दूं, ये Question गेट 2019 का Question है, सीएस की ब्रांच का जो है वहां पे इस Question पूछ लिया था, ठीक है। जो देखो मैं आपको ये भी बताऊंगा, यहाँ पे मैं आपको बताऊँ तो जितने भी Question आपको पूछे हुए हैं, हाँ, वो कहीं ना कहीं से मतलब उठाए हुए हैं, और मैक्सिमम Question जो है वो गेट के है, गेट के जो वन मार्क्स Question होता है, और लास्ट ईयर का जो ईएस का PAPER था, मतलब ईएस 2020 का जो इससे पहले PAPER हुआ है, वहां से बहुत सारे Question जो है उठा के पूछे हुए हैं, ठीक है। सो गेट 2019 सीएस का जो है ये Question है, यहाँ पे आंसर जो है वो डी ही आएगा, ठीक है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, which of the following uses UDP as a transport protocol? UDP as a transport protocol कौन यूज करता है? डीएनएस जो है आपका, मतलब डोमेन नेम सिस्टम जो आपका होता है वो यूज करता है। ये भी Question जो है आपका JTO LIC 2019 जो है वहां पे पूछा हुआ है, मतलब ये भी रिपीट्स Question है। देखो आप गिनते जाए ना, अब तक हमने जो Question सॉल्व किए हैं, हाँ, उसमें ऑलमोस्ट रिपीट्स Question जो है वही सारे आए हैं। हाँ, और लास्ट में मैं आपको टोटल काउंट भी दिखाऊंगा कि आप अगर पूरा मतलब काउंट करने बैठोगे तो ऑलमोस्ट मोर देन 50 Question जो है वो जो मैंने आपको सॉल्व करवाए हुए हैं पहले इसी चैनल पे वहीं से आए हुए हैं। तो मतलब जिसने भी मेरे पूरा वीडियो जो है, मतलब पूरी जो मतलब लिस्ट है प्रीवियस ईयर PAPER की वो देखी हुई है 2025 PAPER की, तो उसके लिए तो PAPER बहुत ही आसान रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, which of the following transport layer protocol is used to support the electronic mail? देखो यहाँ पे ये Question जो है बहुत ही बढ़िया Question है। बढ़िया Question क्यों है? क्योंकि ऊपर ही आपने अभी यहाँ पे सॉल्व किया, कि which of the following pairs can be use to send and retrieve, तो यहाँ पे एस एम टी पी आपने आंसर किया ही हुआ है। हाँ, और उसके नीचे ही ये Question पूछ लिया है which of the following transport layer protocol is use to support electronic mail, तो यहाँ पे ऑप्शन ए में भी दिया हुआ है एस एम टी पी, तो मैक्सिमम स्टूडेंट ने यही मार्क किया है एस एम टी पी। हाँ, और यहाँ पे ये Question जो है, ये Question भी गेट सी एस 2012 का है। हाँ, गेट का जो एग्जाम होता है ऑल इंडिया लेवल पे, उसका 2012 में सी एस में मतलब ये Question Computer साइंस का जो PAPER होता है वहाँ इस Question पूछ लिया था। और ये Question जो है यहाँ पे देखो, यहाँ पे मतलब ट्रिक क्या है, यहाँ पे पूछा हुआ है ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल, तो आपका एस एम टी पी जो होता है ये तो एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है, तो ये आंसर में तो आएगा ही नहीं। हाँ, मैक्सिमम यहाँ पे देखो गलती करवाने के लिए ऐसे बहुत सारे Question है, मैं ऑलमोस्ट 15 Question इस PAPER में ऐसा है जो मतलब आपको आता है, आपका लॉजिक सही है, आपका कॉन्सेप्ट सही है, काफ़ी लोगों को पता है, मतलब ऑलमोस्ट सबको पता ही होगा कि ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल कौन सा होता है। ऑप्शंस में जो दिए हुए हैं उसमें ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल आपका होता है टीसीपी, टीसीपी एंड यूडीपी जो ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल है। हाँ, बाकी एसएमटीपी एंड आईपी जो है ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल नहीं होते, तो इन दोनों में से एक के आंसर आना चाहिए। और इसके लिए मेल, आपके इलेक्ट्रॉनिक मेल को कौन सपोर्ट करता है, तो कनेक्शन ओरिएंटेड आपका होना चाहिए, तभी तो आपका इलेक्ट्रॉनिक मेल सपोर्ट करेगा, ठीक है। तो इसके लिए आपका क्या होना चाहिए, टीसीपी होना चाहिए। तो ऑप्शन सी जो यहाँ पे दिया हुआ है बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट Question आपको पूछा है मैच द फॉलोइंग। पहले मैं आपको बता दूं ये जो Question है, ये Question भी आपका रिपीट Question है। ये Question आपका गेट सी एस में 2018 में पूछा हुआ Question है। हाँ, ये भी गेट का PAPER है जो सी एस में मतलब हुआ था 2018 में, उसमें से पूछा हुआ Question है। UDP headers port number, UDP header का पोर्ट नंबर क्या होता है? सो यूडीपी हेडर जो होता है उसका पोर्ट नंबर होता है मतलब 16। हाँ, मतलब बीट्स में लेंथ इन बीट्स, ये सारे कितना बीट होता है मतलब ये पूछा हुआ है। देन इथरनेट मैक एड्रेस है, तो ये सबको आता होगा, ये 48 होता है। लेकिन यहाँ पे ये क्यू आप ऑप्शन देखोगे तो क्यू वन तीन ऑप्शन में दिया हुआ है, तो इससे आपका आंसर बनेगा नहीं। हाँ, देन मतलब मिनिमम 2 या 3, यहाँ पे देखो ऑलमोस्ट जो ऑप्शंस दिए हुए हैं उसमें सारे मतलब जो मल्टीपल करेक्ट आंसर वाले हैं, अब बहुत पूछते हैं ऐसे Question जहाँ पे मल्टीपल आंसर्स करेक्ट हो, ठीक है। सो ऐसे ऑप्शन में ऑलमोस्ट सारे ऐसे थे जो मतलब सब कुछ आपको पता होना चाहिए तभी आप आंसर कर पाओगे, एक या दो से मतलब आपको ईजिली पता नहीं चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया हुआ है I P V six next header. आपका I P V six next header जो होता है वो 8 बिट का होता है, सो इसके सामने 8 आएगा। और टीसीपी हेडर सीक्वेंस नंबर, तो टीसीपी हेडर का जो सीक्वेंस नंबर होता है वो 32 बिट का होता है। सो अब आप ऑप्शन मैच कर लो, पी के सामने क्या आएगा, पी के सामने ऑप्शन यहाँ पे 4 आएगा, पी फोर आएगा, हाँ, then Q one, R two and S three. तो इस हिसाब से कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है जो यहाँ पे दिया हुआ है, ऑप्शन सी जो है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। ओके, नेक्स्ट Question की बात करते हैं, which of the following sorting algorithm, हाँ, जिसमें आपका दिया हुआ है quick sort, heap sort and merge sort, which are them perform the least time in worst case. देखो वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी आप देखोगे तो क्विक सॉर्ट का जो होता है वो ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर होता है, और इन दोनों की आप बात करो तो इन दोनों में जो होता है वो N log N होता है, ठीक है। सो मतलब order of N log N जो होता है इन दोनों का कॉम्प्लेक्सिटी होता है रोस्ट केस, क्योंकि यहाँ पे हीप सॉर्ट और मर्ज सॉर्ट में रोस्ट केस जो होता है वो कॉम्प्लेक्सिटी सेम ही रहता है। तो अब लिस्ट पूछा हुआ है तो यहाँ पे ये दो जो है heap sort and merge sort answer में आएगा। हालाँकि क्विक सॉर्ट में भी जो जनरल और एवरेज रोस्ट केस और मतलब एवरेज केस और बेस्ट केस की बात करूँ तो वहाँ भी order of N log N ही होता है, लेकिन रोस्ट केस में क्विक सॉर्ट में ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर हो जाता है। तो यहाँ पे heap sort and merge sort मतलब टू एंड थ्री जो दिया हुआ है ये सही आंसर आएगा, और यहाँ पे जो आंसर दिया है ये भी बिल्कुल सही आंसर है। इस Question के बारे में मैं आपको बता दूँ, इस Question जो है इससे पहले कहाँ पूछा गया है, ये Question जो है इसरो सी एस 2014 के PAPER में जो है वो पूछा गया है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि नेक्स्ट एग्जाम अगर आने वाला है, हाँ आपको प्रिपरेशन करना है तो आपको पता भी चले कि इस Question जो है आपको जो मतलब मैं बता रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट Question है, बहुत सारे आने वाले एग्जाम में इस Question पूछ सकते हैं और ऑलरेडी पूछ भी रहा है, ऑलमोस्ट पिटे हुए Question है, वही सारे यहाँ पे दिए हुए हैं। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, which of the following makes the permanent recorded transaction in the database. हाँ मतलब परमानेंट आपको कोई भी डेटाबेस में आपने कोई भी जो है वो ट्रांजैक्शन किया तो ट्रांजैक्शन खत्म करने के बाद परमानेंट आपका वो सेव हो जाए, उसके लिए कौन सा कमांड होता है, तो उसके लिए कमिट कमांड होता है। ये भी रिपीटेड Question है आपका 2022 में भी था। इससे पहले अगर आप देखने जाओगे 2013 के PAPER में तो चेन्नई, हाँ चेन्नई 2013 का जो PAPER है उसमें भी सेम Question पूछ लिया था, ठीक है। सो ये थी दोनों Question जो है मतलब आप दोनों जगह पे आप जाओगे देखोगे तो यहाँ से Question पूछा हुआ है। सो होपफुली जिसने भी ये सॉल्व किया होगा सबका आंसर जो है वो सही होगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं यहाँ पे, which of the following statements are correct. देखो कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है यहाँ पे ऐसा दिया हुआ है। अब यहाँ पे बात करें पहला स्टेटमेंट जो दिया हुआ है, accuracy is the closeness with which instrument approaches the true value of the quantity being measured. तो ये तो एक्यूरेसी का डेफिनेशन है, हाँ ये बिल्कुल सही है। Precision is measure of reproducibility of the measurement, ये एक्चुअली प्रिसीजन का डेफिनेशन है। तो ये दोनों जो है ये दोनों ही डेफिनेशन है, तो वन एंड टू तो सही होना ही है। देखो वन एंड टू सही करोगे तो मतलब आपके पास दो ही ऑप्शन बचते हैं, ठीक है। वन एंड टू मतलब दोनों ऑप्शन सही दिया हो, ऐसे दो ही ऑप्शन बचते हैं। अब तीसरा जो मतलब स्टेटमेंट है, अगर इसमें आपको नहीं पता चल रहा है, क्योंकि ये स्टेटमेंट जो दिया हुआ है precision of instrument is measure of the consistency and give to the closure of individual measured value to the average of all the measured values. हाँ ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। हालाँकि अगर ये लंबा लंबा स्टेटमेंट दिया हुआ है इसमें आपको समझ में नहीं आ रहा है तो देखो लास्ट स्टेटमेंट देख लो, accuracy may be specified in terms of limit of error.
तो बिल्कुल एक्यूरेसी ऐसे ही स्पेसिफाइड किया जाता है। तो वन टू एंड फोर तो सही है ही है, तो वन टू एंड फोर सही है, ऐसा एक ही ऑप्शन है सी, जहाँ पे मतलब थ्री भी सही है। हाँ, तो मतलब ये एक ही ऑप्शन बनेगा। ऐसे भी आप Question को बना सकते हो अगर सारे स्टेटमेंट नहीं आपको आते हैं फिर भी, ठीक है। सो ऑल ऑफ अबव आप कह सकते हो। सो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है ऑल ऑफ अबव वो बिल्कुल सही, मतलब ऑल ऑफ अबव नहीं लिखा है, यहाँ पे लिखा है वन टू थ्री फोर, तो ये भी यहाँ पे सही ऑप्शन बिल्कुल होगा। तो यहाँ पे यही आंसर होगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं। नेक्स्ट Question जो यहाँ पे आपको दिया हुआ है, in electrodynamo type of voltmeter current coil design to carrying the heavy current use the standard wire और लेमिनेटेड कंडक्टर। देखो ये Question जो है ये कॉन्सेप्ट आपको लेमिनेटेड कंडक्टर वाला पता है, क्योंकि आ, तो आप मतलब दो Question का आंसर जो है इस PAPER में बहुत ही इजीली कर पाओगे। एक ही कॉन्सेप्ट से, ये मैंने आपको इससे पहले भी एक बार बताया हुआ जब ट्रांसफार्मर की बात की थी प्रीवियस PAPER Solution में। मतलब कोई भी ट्रांसफार्मर है उसका लेमिनेशन क्यों किया जाता है, आपका जो कंडक्टर का कोर होता है उसका मतलब लेमिनेशन क्यों किया जाता है, उसका सबसे बड़ा रीज़न है कि एडी करंट लॉस जो होगा वो आपका रिड्यूस हो जाएगा। कैसे रिड्यूस होगा, देखो मैं आपको बहुत ही सिंपल एग्जांपल से समझाता हूँ ताकि आपको मतलब लॉन्ग टाइम पे याद रहे। हाँ देखो आपका फॉर एग्जांपल बात करें तो आप एक बुक ले लो, आपका बड़ा बुक जो आप मतलब पढ़ते हो, फॉर एग्जांपल आपने कोई भी मतलब उठा लिया, कैनेडी उठा लिया फॉर एग्जांपल समझ लो। हाँ तो कैनेडी का पूरा बुक ले लोगे तो बुक को क्लोज कर दोगे तो उसका एरिया जो है सरफेस एरिया वो कितना बड़ा हो जाएगा। सो वो सरफेस एरिया जो है हाँ वो बड़ा हो जाता है तो एडी करंट मतलब एरिया जितना ज़्यादा होगा इजीली एडी करंट जो है बढ़ जाएगा। आपको क्या करना है, उस बुक को पेजेस में मतलब डिवाइड कर देना है। हाँ, अपने आप, आपने जो मतलब बुक बड़ा बुक है उसको क्या किया, उसके पेजेस में डिवाइड कर दिया और उसके ऊपर लेमिनेशन लगा दिया। लेमिनेशन लगा दिया मतलब आपने जो कवर है वो लगा दिया, ऑलमोस्ट हर एक की बुक पे ऊपर कवर होता ही है। हाँ, तो वो क्या होगा, वो पेज सारे अंदर के जो है एक तो मतलब उसका एरिया बहुत ही कम हो गया। हाँ, ऊपर आपने लेमिनेशन कर दिया तो अब जो उस एरिया पे इफेक्ट हो रहा था वो भी कम हो गया। सो एक्चुअली आपका एरिया कम होने से आपका एडी करंट जो है वो बहुत ही कम हो जाएगा और इसीलिए आपका एडी करंट जो है वो रिड्यूस हो जाएगा और वहाँ पे एडी करंट लॉस जो है रिड्यूस करने के लिए लेमिनेशन जो है किया जाता है। बस बाकी कुछ भी आपको पता नहीं होना चाहिए, बस इतना कॉन्सेप्ट आपको पता है तब भी आप इसका आंसर जो है वो कर पाओगे। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, ऑप्शन सी जो सी जो दिया हुआ है to reduce the eddy current losses in conductor, ये बिल्कुल सही आंसर है। ओके, नेक्स्ट Question की बात करते हैं, which of the following methods are use for the measurement of low resistance. देखो मैंने अलग-अलग मतलब PAPER में अलग-अलग जगह पे आपको बताया हुआ है कि 2013 के बहुत सारे PAPER में इस Question जो है रिपीटेडली मतलब अलग-अलग जगह पूछा हुआ है कि इंडक्टेंस के Measurement के लिए मैक्सवेल्स ब्रिज का यूज होता है। बस एक ही कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। इसको मैं बोलूँगा रिपीटेड Question. हाँ, रिपीटेड Question मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे PAPER जो है, हाँ, जिसमें आपको मैंने ये बताया हुआ है कि इंडक्शन आपका जो मैक्सवेल्स ब्रिज होता है वो Measurement ऑफ इंडक्टेंस के लिए यूज होता है। तो यहाँ पे तो बस यही आपको पता होना चाहिए। पूछा क्या है, Measurement रेजिस्टेंस के लिए क्या यूज होता है, तो मैक्सवेल्स ब्रिज यूज नहीं होता, बाकी तीनों यूज होता है। तो वन टू एंड फोर जो होगा वो यूज होगा। सो ऑप्शन बी जो आएगा वो बिल्कुल सही आंसर आएगा। ओके, नेक्स्ट Question की बात करते हैं।
What are the advantage of resistance potentiometer? Resistance potentiometer होता है उसका क्या एडवांटेज होता है? रेजिस्टेंस पोटेंशियोमीटर जो होता है वो इनएक्सपेंसिव होता है बिल्कुल, मतलब आपका पोटेंशियोमीटर मतलब आपका मतलब बेसिकली आप देखोगे तो क्या है आपका वेरिएबल रेजिस्टर, हाँ तो मतलब वो तो बहुत मतलब इनएक्सपेंसिव है, मतलब बिल्कुल उसका कॉस्ट नहीं होता। और इस Question की मैं आपको बात कर दूं, इस Question जो है आपका ESE 2020, यहाँ से मतलब ऑलमोस्ट आपको पाँच छः Question पूछ लिए हैं। हाँ, ESE 2000 में आपको बताया जो 20 का PAPER था 2020 का, उसमें से बहुत सारे Question है, वन ऑफ this Question. हाँ, इसका पहला एडवांटेज ये बिल्कुल सही है। दूसरा, they are useful for the measurement of large amplitude of the displacement, इसके लिए भी पोटेंशियोमीटर जो है उसका यूज होता है। And their electrical efficiency is very high and then provide sufficient output to permit control operation without further amplification, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन अगेन सही है, जैसा आपके हर एक PAPER में होता है। हाँ, ऑल ऑफ अबव। देखो दूसरा Question आया 1 2 एंड 3, ये तीनों जो है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, frequency can be measured by using. Frequency जो होता है उसको Measurenment करने के लिए आप वेन ब्रिज का यूज करते हो। तो ये भी रिपीटेड Question है, रिपीट कहाँ हुआ है इससे पहले आप बात करें तो 2013 पंजाब का PAPER आप देखोगे तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था Measurenment ऑफ फ्रीक्वेंसी के लिए वेन ब्रिज का यूज होता है। सो यहाँ पे ये आंसर जो दिया हुआ है बिल्कुल सही आंसर है। Inductance is measured by, inductance जो होता है वो किससे मेजर होता है? इंडक्टेंस मेजर करने के लिए अभी मैंने आपको ऊपर बताया, देखो एक ही Question, अगर आपको इसका आंसर पता है कि inductance measure by Maxwell's bridge, तो ये इस Question जो यहाँ पे हमने किया इसका भी आप आंसर जो है कर पाओगे। हाँ, मतलब यहाँ पे जो हमने इस Question किया रेजिस्टेंस वाला, क्योंकि मैक्सवेल्स ब्रिज तो इंडक्टेंस के लिए यूज होता है, तो बाकी ये तीन ब्रिज रेजिस्टेंस के लिए यूज होंगे। और मैं आपका इंडक्टेंस मेजर करने के लिए मैक्सवेल के ब्रिज का यूज करते हो, सो ऑप्शन ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, in electronic ohm meter the op amp is uses. आपका जो ऑप एम्प होता है, हाँ, वो एज ए बफर काफ़ी जगह पे यूज़ होता है, क्योंकि उसका जो गेन होता है, हाँ आइडियल कंडीशन अगर आप बात करोगे तो उसको मतलब आप, आप उसका गेन जो है उसका वन कर सकते हो, unity gain as a unity gain feedback. हाँ, वैसे भी आपका ऑप एम्प का यूज़ कर सकते हो डायरेक्टली, यूनिटी गेन मतलब वन करके आप जो है वो ऑप एम्प का यूज़ काफ़ी जगह पे एज ए बफर जो है होता है। एडवांटेज क्या होगा, तो यूनिटी गेन ही है, बफर ही तो है, तो ऑप एम्प लगाने का एडवांटेज क्या है? ऑप एम्प लगाने का एडवांटेज ये है कि यहाँ पे इनपुट रेजिस्टेंस जो है वो बहुत ही हाई हो जाएगा। इनपुट रेजिस्टेंस जो होता है वो ऑलमोस्ट आइडियल कंडीशन में बात करो तो आइडियल कंडीशन में तो इनफाइनाइट होता है, और आउटपुट रेजिस्टेंस जो होता है वो आइडियल कंडीशन में क्या होता है, जीरो होता है। तो ये ऑप एम्प का सबसे बड़ा एडवांटेज है और इसीलिए ऑप एम्प जो है ओहम मीटर में यूज़ किया जाता है एज ए बफर एम्पलीफायर। तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है ऑप्शन सी, ये बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, a volt meter with broad bandwidth has. Volt meter with broad bandwidth आप बात करोगे तो volt meter with broad bandwidth में होता है आपका हाई नॉइस लेवल आपका, हाँ, और सेंसिटिविटी जो होता है आपका, हाँ, वो actually high noise level and low sensitivity होता है। सो यहाँ पे हाई नॉइस लेवल और लो सेंसिटिविटी हिंदी में लिखा हुआ है, यहाँ पे गड़बड़ी हो गया है।
तो यहाँ पे आपको मार्क जो है सबको दे दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको जो एक्चुअली ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें से एक भी ऑप्शन सही नहीं है, ऐसा भी आप बोल सकते हो। और यहाँ पे दो ऑप्शन सिमिलर दिए हुए हैं। So actually high noise level and low sensitivity जो होता है, ये रिपीटेड Question है, 2022 में सेम Question पूछा हुआ है, वहाँ से ही कॉपी पेस्ट लगाया है, लेकिन कोई टाइपो एरर हो गया होगा, इसकी वजह से यहाँ पे हाई की वजह से लो हो गया। हाँ, तो जिससे भी आंसर मतलब नहीं आता था या तो गलत था या जो भी था, हाँ, उसका सबको एक मार्क इसका मिल जाएगा। तो इसमें टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है, ऑटोमेटिकली मिल ही जाएगा। आपको ग्रीवेंस करना है तो कर सकते हो। हाँ, काफ़ी लोग बोल रहे हैं low noise level low sensitivity, ऐसा हाई सेंसिटिविटी ऐसा नहीं होता। यहाँ पे वोल्ट मीटर में ये आंसर बिल्कुल सही है, हाई नॉइस लेवल और लो सेंसिटिविटी जो है वो होता है, ठीक है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं। In oscilloscope screen linear sweep is applied at, linear sweep जो होता है वो हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे दिया जाता है। ये पीएसयू में पीटा हुआ Question है। हाँ, अगर मैं आपको बात करूँ ओरिजिन कहाँ हुआ, तो ये जो पहला Question पहली बार पूछा था गेट इलेक्ट्रॉनिक मतलब आपका Electrical जो होता है गेट का, उसके 2013 में इस Question जो है इससे पहले पूछा हुआ है। ऑसिलोस्कोप आपका स्क्रीन जो होता है उसमें लीनियर स्वीप जो है वो हॉरिजॉन्टल एक्सिस जो होता है उसको दिया जाता है। सो ऑप्शन बी जो यहाँ पे आएगा बिल्कुल सही आंसर आएगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, power factor of an electric bulb is, आपका इलेक्ट्रिक बल्ब जो होता है उसका पावर फैक्टर जो होता है वो क्या होता है, ऐसा पूछा हुआ है। सो वो यूनिटी होता है। ये Question भी आपका 2022 का जो PAPER अभी हुआ उसी में इस Question पूछ लिया था, तो इसको भी हम बोलेंगे रिपीटेड Question है। सो आपका पावर फैक्टर जो होता है उसका मतलब Electrical बल्ब का उसका क्या होता है, वन होता है, मतलब यूनिटी होता है। नेक्स्ट Question पूछा हुआ है, power factor of an AC circuit is defined as the ratio of. देखो मैंने आपको एक PAPER सॉल्व करवाया था जहाँ पे हम मतलब मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर रहे थे, वहाँ मैंने आपको बताया था कि पावर फैक्टर आप डायरेक्टली जो है आपका एक्टिव वैल्यू डिवाइड बाय आपका मतलब जो फाइनल वैल्यू मतलब ओपोनेंट आपका अपरेंट पावर होता है उससे भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। हाँ, मतलब आप सिंपली पी बाय एस लिख सकते हो, ठीक है। बस तो यहाँ पे उसका यूनिट लिखना है। पी का यूनिट क्या होता है आपका एक्टिव पावर और ट्रू पावर इसका यूनिट होता है वॉट, मतलब आप वाट बोलते हो और वाट वॉट जो भी बोलो। और यहाँ पे आपका जो अपरेंट पावर होता है, अपरेंट पावर एक्चुअली क्या होता है, अपरेंट पावर जो आपका होता है, अपरेंट पावर रियल में कुछ है ही नहीं, पावर दो ही होते हैं, एक होता है एक्टिव पावर और एक होता है रिएक्टिव पावर। ये एक्टिव पावर रिएक्टिव पावर दोनों का सम, हाँ मतलब आपका एक्टिव पावर पी और रिएक्टिव पावर को अगर आप बोल रहे हो इंडक्टिव रिएक्टिव पावर क्यू एल, तो इन दोनों का आपका सम जो होगा यही आपका होगा अपरेंट पावर, जिसका यूनिट होता है वोल्टेज एम्पियर, ठीक है। So watt divide by voltage ampere करोगे तो ऑप्शन सी जो यहाँ पे दिया हुआ है बिल्कुल सही आंसर है, ये यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, the slip of the induction motor does not depend on. देखो मैंने आपको यहाँ पे एक Question सॉल्व करवाया था एक PAPER में, ये भी मैं आपको बोलूंगा रिपीटेड Question है। हाँ सर ऐसा क्या यहाँ पूछा था पहले, देखो ये मैं बोल रहा हूँ कि बहुत सारे Question ऐसे हैं जहाँ पे कॉन्सेप्ट रिपीट हो रहा है। मैंने आपको ऑलमोस्ट डिटेल Solution बताया हुआ है, जहाँ पे एक Question जहाँ पूछा था मैंने आपको बताया था कि आपका स्लिप जो होता है, हाँ, वो N S minus N R divide by N S होता है। मतलब आप करोगे तो आपका सिंक्रोनस स्पीड माइनस आपका जो मतलब रोटरिंग स्पीड होगा डिवाइड बाय सिंक्रोनस स्पीड करोगे तो आपको स्लिप मिलेगा। अब देखो यही तो कॉन्सेप्ट है, रोटर स्पीड सिंक्रोनस स्पीड दोनों पे डिपेंड रहेगा, और स्पीड किस पे डिपेंड होता है, स्पीड टॉर्क पे डिपेंड होता है, सो इस पे भी डिपेंड रहेगा। हाँ, तो डज नॉट डिपेंड ऑन ऐसा पूछा हुआ है, तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, option D, core loss component जो हो गए उस पर डिपेंड नहीं रहेगा। तो यहाँ पे जो आंसर दिया हुआ है ये बिल्कुल सही आंसर है, ऐसा आप कह सकते हो। Next, stepper motor is a blank device. Stepper motor मतलब सिंपली कौन सा मोटर, आपका जो घड़ी में आपने देखा होगा, घड़ी में यूज होता है, हाँ, वो वाला मोटर कौन सा होता है, स्टेपर मोटर। ये इस Question भी मैंने आपको एक जगह पे सॉल्व करवाया हुआ है कि आपका स्टेपर मोटर जो होता है वो बेसिकली कुछ भी नहीं, आपका Analog टू डिजिटल कन्वर्टर है, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि वो इंक्रीमेंटल डिवाइस है, ऐसा आप कह सकते हो। तो ये भी रिपीट्स Question है एक्चुअली। हाँ, वहाँ पे मैंने आपको डिटेल में बताया था कि स्टेपर मोटर जो होता है वो इंक्रीमेंटल डिवाइस होता है, सिंपली Analog टू डिजिटल कन्वर्जन में जो है इसका यूज़ किया जाता है, ऐसा भी मतलब कहा जाता है। सो ऑप्शन डी जो यहाँ पे है बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट Question की बात करें, A synchronous machine is called a doubly excited machine because, synchronous machine को ऐसा क्यों कहा जाता है? तो देखो सिंक्रोनस मशीन जो मतलब मैंने ये चीज़ जो मतलब मेरा बैच जो चल रहा था उसमें पढ़ाया था, बहुत ही ईजी Question है ये। आपका दो वाइंडिंग होता है, एक होता है रोटर और एक होता है स्टेटर। आपके सिंक्रोनस मोटर में दो वाइंडिंग होते हैं, stator winding and rotor winding. तो रोटर को यहाँ पे जो है डीसी दिया जाता है और आपका बाहर जो स्टेटर होता है उसको यहाँ पे एसी दिया जाता है, ठीक है। तो इसीलिए इसको डबली एक्साइटेड मशीन जो है वो कहा जाता है। बस यही सिंक्रोनस मोटर का कॉन्सेप्ट है और इसीलिए इसको डबली एक्साइटेड कहा जाता है। तो यही तो पूछा हुआ है, both its stator and stator are excited. तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो होगा ये सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, the starting winding of single phase motor is place in. आपका जो सिंगल फेज मोटर होता है उसका स्टार्टिंग वाइंडिंग कहाँ पे रखा जाता है? उसका स्टार्टिंग वाइंडिंग जो होता है वो स्टेटर के अंदर होता है। तो ये भी बहुत सिंपल Question है, यहाँ पे ऑप्शन बी जो है ये सही आंसर होगा। जिसने हालांकि Electrical नहीं किया होगा उसको इस Question नहीं आए होंगे, लेकिन वैसे सिंपल Question है। हाँ, यहाँ पे Electrical के ऑलमोस्ट Question जो है वो रिपीट बहुत कम पूछे हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट बेस्ड है। अगर आपने सारे मेरे PAPER Solution देखे हैं तो ऑलमोस्ट कॉन्सेप्ट मैंने कहीं ना कहीं जो है सारे बताए हुए हैं। देखो इस Question भी ऐसा है, हाँ, इसको मैं बोलूँगा रिपीट Question की आइडियल ट्रांसफार्मर जो होता है, ट्रांसफार्मर के बारे में बहुत सारे PAPER में, जैसे कि 2019 का PAPER था उसमें हमने सॉल्व किया था, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि आइडियल ट्रांसफार्मर जो होता है, हाँ, उसके मतलब कोर में लॉस नहीं होना चाहिए, उसका परमिएबिलिटी जो है वो इनफाइनाइट होना चाहिए, हाँ, और वाइंडिंग का कोई रेजिस्टेंस भी नहीं होना चाहिए, तभी आपका जितना भी इनपुट में फ्लक्स जनरेट हो रहा है वो सारे का सारा इनपुट जो मतलब इनपुट में जो फ्लक्स जनरेट हुआ वो आउटपुट में जाएगा पूरे का पूरा, और मैक्सिमम आप जो है वोल्टेज को ऑफ करना है तो आप इजीली मतलब कर पाओगे। सो आइडियल ट्रांसफार्मर की कैरेक्टरिस्टिक है। सो यहाँ पे ऑल ऑफ अबव जो है वो सारे मतलब सही है, हाँ, कोई रेजिस्टेंस नहीं होना चाहिए, कोई लॉस नहीं होना चाहिए, और हाईएस्ट मतलब इनफाइनाइट परमिएबिलिटी होनी चाहिए। जितना परमिएबिलिटी ज़्यादा उतना ज़्यादा मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो कोर पास करने देगा, ठीक है। क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, आप ट्रांसफार्मर कोर की बात करो तो ट्रांसफार्मर फॉर एग्जांपल ये ट्रांसफार्मर कोर है आपका, ये कोर है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो मतलब आपका फ्लक्स लीकेज होता है, यहाँ पे फॉर एग्जांपल आपने वाइंडिंग किया हुआ है, हाँ, तो यहाँ पे क्या होता है आपका फ्लक्स जो होता है, मतलब ये आपका वाइंडिंग होता है, ऐसा आप करते हो तो यहाँ पे आपका फ्लक्स लीकेज होता है, हाँ, जिसे कहते हैं फाई एल। और ये कहाँ से होता है, क्योंकि एयर गैप थोड़ा सा रह जाता है, तो आपको पता है कि एयर जो होता है उसका परमिएबिलिटी जो है वो वन है, ठीक है। तो मतलब इजीली जो है मतलब वो आपको मैग्नेटिक फील्ड जो है वो पास होगा। तो यहाँ पे परमिएबिलिटी इनफाइनाइट कर दोगे आप तो क्या होगा, आपका जो है मतलब पूरे का पूरा फ्लक्स जो है वो आपको आउट पर वाइंडिंग जो आपका होगा उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। So core has infinite permeability होना चाहिए, तो ऑल ऑफ अबव जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। इस Question की बात करते हैं ट्रांसफार्मर, हाँ हमने ट्रांसफार्मर का बात किया, उसी का मतलब इस Question है स्टेप अप ट्रांसफार्मर की बात की हुई है। देखो step up transformer are increase, मतलब स्टेप अप ट्रांसफार्मर जो होता है वो क्या इंक्रीज करता है। इससे पहले मैंने आपको एपी 2013 में एक Question सॉल्व करवाया था, जहां पे मैंने आपको बताया था कि ट्रांसफार्मर जो होता है वो वोल्टेज और करंट, हाँ, इन दोनों को ट्रांसफर करता है। अब काफ़ी लोग मुझे यहाँ पे बोल रहे हैं कि ट्रांसफार्मर जो होता है वो करंट को ऑफ नहीं करता। देखो करंट जो है वो ट्रांसफार्मर एम्पलीफाई नहीं कर पाता, ट्रांसफार्मर जो है वो सिर्फ और सिर्फ वोल्टेज को एम्पलीफाई करता है। सो ऑप्शन ये यहाँ पे सही आंसर है। जहाँ आपका स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है वहाँ पे वोल्टेज को डिक्रीज करके आप करंट को इंक्रीज कर रहे हो, करंट को एम्पलीफाई किया ऐसा आप यहाँ ट्रांसफार्मर में नहीं बोल सकते। हाँ, so actually step up transformer जो होता है वो वोल्टेज इंक्रीज करता है, और इसलिए ऑप्शन ए जो आपका होगा वो बिल्कुल सही आंसर होगा, क्योंकि वहाँ पे करंट वैसे भी आपका क्या होगा, डिक्रीज होगा, ठीक है, क्योंकि वोल्टेज इंक्रीज होगा तो करंट को डिक्रीज ही होना है। और ट्रांसफार्मर में आपको पता है पावर जो है वो सेम रहता है, फ्रीक्वेंसी जो है वो सेम रहता है, ये दोनों अफेक्ट नहीं करता। ट्रांसफार्मर के काफ़ी सारे Question आपको इस PAPER में पूछ लिए हैं। नेक्स्ट Question भी ट्रांसफार्मर का भी है। हाँ, transformer are related in the KVA, मतलब आपका जो मतलब रेट किया जाता है ट्रांसफार्मर का रेटिंग जो होता है आपको पता है केवीए में होता है instead of KW because of. Transformer का रेटिंग मतलब केवीए में क्यों किया जाता है यहाँ पूछा है। तो यहाँ पे जो पहला रीजन है, तो Most important रीजन जो उसका होता है, हाँ, तो लॉसेस इन ट्रांसफार्मर जो होता है वो क्या होता है आपका copper loss and iron loss. और कॉपर लॉस जो डिपेंड होता है वो आपका जो भी वोल्टेज होता है, हाँ, उस पर एक्चुअली डिपेंड होता है, और जिसमें कितना करंट पास होगा उसमें डिपेंड होगा। सो इसीलिए वोल्टेज करंट पे कॉपर लॉस आपका डिपेंड होता है, इसीलिए इसका ट्रांसफार्मर का रेटिंग जो है वो के में दिया जाता है। मतलब ऑप्शन सी जो यहाँ पे दिया हुआ है total transformer losses depend in volt ampere, तो ये आंसर सही है। लेकिन दूसरे जो ऑप्शन दिए हुए हैं ऑप्शन ए एंड बी, ये भी यहाँ पे सही है, क्योंकि जब ट्रांसफार्मर डिजाइन किया जाता है तो मैन्युफैक्चर को पता नहीं होता कि विच टाइप ऑफ लोड आप यूज करोगे, कौन सा लोड आप कनेक्ट करोगे। तो जो भी लोड कनेक्ट करोगे according to that power factor जो होता है, हाँ, वो उसी पे डिपेंड होगा, क्योंकि वहां पे आप जो लोड कनेक्ट करोगे उसी पे तो आपका, उसे तो आपका मतलब पावर फैक्टर कितना वो पावर फैक्टर लेगा उसे तो वो डिफाइन होगा, ठीक है। So option A load power factor is open not no, ये भी मतलब गलत ऑप्शन है, ऐसा आप नहीं कह सकते, ये भी सही आंसर है। वन ऑफ द रीजन ये भी है कि ट्रांसफार्मर का रेटिंग जो है वो के डब्ल्यू में नहीं किया जाता, क्योंकि पावर फैक्टर चेंज होता है तो आपका मतलब लोड पावर फैक्टर चेंज होगा तो के डब्ल्यू भी चेंज होगा। हाँ, आपका मतलब रेटिंग जो होता है वोट का, पी आपको पता है वी आई कॉस फाई, तो कॉस फाई चेंज होगा तो आपका पावर भी चेंज होगा। तो एक्चुअल में यहाँ पे तीनों ऑप्शन जो है, तीनों ऑप्शन सही है। अगर यहाँ पे लिखा होता तीनों ऑप्शन देखिए कि ऑल ऑफ अबव, तो यहाँ पे ये सही आंसर होता, ठीक है। सो इसमें आपको ग्रीवेंसेस करना है तो आप कर सकते हो, यहाँ सबको मार्क मिल सकता है क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल करेक्ट आंसर है ऐसा आप बोल सकते हो, ठीक है। हालांकि प्राइमरी रीजन ऑप्शन सी ही होता है, लेकिन ऑप्शन ए एंड बी जो है ये भी सही रीजन है, ये कोई गलत रीजन नहीं है। हाँ, वन ऑफ द रीजन ये भी है कि ट्रांसफार्मर का जो रेटिंग होता है वो केवी में होता है instead of K W. Okay, next question की बात करते हैं। The value of the potential difference created between the electrodes when the cell is not connected to an external circuit. ये Question बहुत सारी जगह पे बहुत बार पूछा गया है। हम मेनली बात करें तो इस Question जो है मैंने आपको बताया, जैसे कि ESC आपका मतलब आपका एग्जाम देते हो, हाँ वहीं पे पूछा गया है। ESC 2022 में इस Question था कि यहाँ पे आपका जो मतलब दो इलेक्ट्रोड है, आपने कोई भी बाहर सेल नहीं लगाया, मतलब ओपन सर्किट में है। हाँ, आप डेप्लेशन लेयर समझ लो आपका, तो डेप्लेशन लेयर में जो वोल्टेज जनरेट होता है, आपका वोल्टेज पोटेंशियल जनरेट होता है, वो किसकी वजह से होता है? इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स जो लगता है उसकी वजह से होता है। हाँ, मतलब आप वहाँ कह सकते हो कि इलेवन ट्वेल्थ फिजिक्स बेसिक वहाँ का भी इस Question है। सो आपका इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स जो होगा, हाँ उसी की वजह से यहाँ पे पोटेंशियल जनरेट होगा, इसे आप ईएमएफ कहते हो इन शॉर्ट। हाँ, यहाँ पे फुल फॉर्म में लिखा हुआ है, अगर ईएमएफ लिखा होता तुरंत ही आप आंसर कर देते, आपको पता रहता। यहाँ पे फुल फॉर्म लिखा हुआ है तो काफ़ी लोग इसमें भी कंफ्यूजन थे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक आएगा कि इलेक्ट्रोमोटिव आएगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक तो क्या होता है, आपका जो चार्ज पड़ा है उस चार्ज को एक्साइट करने के लिए, फॉर एग्जांपल कोई सरफेस है जहाँ पे चार्ज पड़ा है तो उसको एक्साइट करने के लिए इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स का यूज किया जाता है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स तो आपका मतलब इलेक्ट्रो सॉरी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का यूज किया जाता है। तो यहाँ पे जो आंसर किसका आएगा, मतलब यहाँ पे जो आपको Question दिया हुआ है वहाँ पे इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स ही आंसर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं। नेक्स्ट Question यहाँ पे दिया हुआ है, which of the following are the active material of the lead acid cell. आपका जो सेल होता है उसमें एक्टिव मटेरियल कौन से होता है? हाँ, तो ये आपका जो मतलब लेटेस्ट एग्जाम हुआ है आपका ESC का 2022 का, उसमें इस Question पूछ लिया था और वहां से इस Question उठा हुआ है। सो लीड, हाँ आपका मतलब PbO2 lead peroxide जो होता है वो पॉजिटिव प्लेट के लिए होता है, ये बिल्कुल सही है। हाँ, स्पंग लीड जो होता है Pb for the negative plate, ये भी बिल्कुल सही है। और नेक्स्ट आपका जो मतलब लास्ट ऑप्शन दिया हुआ है कि dilute sulphuric acid H two S O four as electrolyte आप यूज़ करते हो। आपको पता है H two S O four as electrolyte तो आप मतलब जनरली यूज़ करते हो हर जगह पे, लेकिन वो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड होता है, बस इतना आपको पता होना चाहिए। हाँ, ये कॉन्सेप्ट था यहाँ पे कि डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड होता है, ये अगर आपको पता है तो आप सही आंसर कर पाओगे। हाँ, कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड नहीं होता, बस यही ऑप्शन में कंफ्यूजन होता है और यही आपको अगर पता है तो आप इजीली सही आंसर इसका कर पाओगे। ऑप्शन बी जो दिया हुआ है वन टू एंड फोर यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, superposition theorem is based on the concept of. Superposition जो होता है, हाँ मैंने आपको मतलब थियरम्स के बारे में जब बताया था, जहाँ पे हमने थेवेनियन और नॉर्टन के ड्यूअलिटी के बारे में बात की थी, 2016 के PAPER में, वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि सुपरपोजिशन जो थियरम होता है वो बेस्ड ऑन लीनियरिटी वर्क करता है। हाँ, यहाँ से थियरम से बेसिक पूछना है तो इस Question आपको पूछ सकते हैं, ये भी मैंने आपको एक PAPER में बताया हुआ है। तो सुपरपोजिशन थियरम जो होता है बेस्ड ऑन लीनियरिटी, मतलब देखो सिंपली लीनियरिटी मतलब होता क्या है कि जो आपने जीरो इनपुट दिया हुआ है, मतलब कोई भी इनपुट नहीं दिया हुआ है, तो आउटपुट में जीरो मिलना चाहिए। मतलब आपको जीरो इनपुट के लिए जीरो आउटपुट और जो इनपुट दिया है उसी जो आपने एक्साइटेशन किया है अकॉर्डिंग टू दैट ही आपको रिस्पॉन्स मिलना चाहिए। तो काफ़ी लोग ये सोचते हैं कि स्ट्रेट लाइन मतलब लीनियरिटी, तो अगर ये ग्राफ मैंने ड्रॉ किया है जहाँ पे स्ट्रेट लाइन है तो ये नॉन लीनियर है, एक्चुअली लीनियरिटी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये जीरो से स्टार्ट नहीं हो रहा है। अगर ऐसा मैंने ड्रॉ किया होता तो ये लीनियर होता, क्योंकि ये स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, मतलब जीरो इनपुट जीरो आउटपुट होना चाहिए। और देन आप कह सकते हो कि हाँ A X of T plus B Y of T करोगे तो वहाँ पे आपको X of T plus B Y of T मिलना चाहिए, मतलब ए एक्स ऑफ टी के लिए आपको बी वाई ऑफ टी ही मिलना चाहिए। हाँ, ऐसा आप कह सकते हो। तो उसे क्या कहते हैं, मतलब समेशन जिसे आप कहते हो। हाँ, तो वो लीनियरिटी का प्रिंसिपल है, वही सेटिस्फाई करेगा सुपरपोजिशन थियरम। बहुत ही ईजी Question है, हालांकि आप सबका सही होगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, Kirchhoff law is applicable to. ये बहुत ही ईजी Question था। किरचॉफ लॉ मतलब आपका केवीएल एंड केसीएल जो होता है वो आप एसी और डीसी दोनों पे लगा सकते हो। फॉर एग्जांपल हम बात करें, आप कोई भी दिया हुआ है सर्किट, जैसा रेजिस्टेंस और इंडक्टर दिया हुआ है और आपको कैलकुलेट करना है। हाँ, यहाँ पे आपको फॉर एग्जांपल सोर्स दिया हुआ है, कोई भी वोल्टेज सोर्स दिया हुआ है, ठीक है, एसी में, तो ये क्या आप कैलकुलेट नहीं कर पाते? केवीएल केसीएल के करके आप यहाँ लूप नहीं लगाते? बिल्कुल लगाते हैं, हालांकि फंडामेंटल डिफरेंट होता है, लेकिन केवीएल केसीएल आप लगाते हो कि नहीं लगाते हो? बिल्कुल लगाते हो आप यहाँ पे। हाँ, तो यहाँ पे एसी एंड डीसी दोनों के लिए आप इसका यूज कर सकते हो, तो वो जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, which of the following is a non linear circuit parameter. इसमें से कौन सा सर्किट जो है वो नॉन लीनियर सर्किट पैरामीटर है ऐसा दिया हुआ है। तो सिंपली आपको अगर पता है तो देखो इंडक्टेंस, रेजिस्टेंस, ये मतलब ये नॉन लीनियर भी हो सकते हैं, ये लीनियर भी हो सकते हैं, लेकिन एक जो है वो नॉन लीनियर ही होगा। मतलब कंडेंसर की बात करो, हाँ, तो ये सारे लीनियर नॉन लीनियर हो सकते हैं, लेकिन ट्रांजिस्टर जो आपका होगा, मतलब आपको पता है, मैंने आपको बताया था एक जगह पे, डायोड जो होता है वो आपका नॉन लीनियर रेजिस्टर है, ठीक है। सो ट्रांजिस्टर डायोड से बनता है, तो ट्रांजिस्टर जो बेसिकली होता है नॉन लीनियर होता है। सो ऑप्शन सी जो है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है, ऐसा आप कह सकते हो। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, according to Kirchhoff's voltage law the algebraic sum of all the voltages in case in any closed loop of a network is always zero. ये मतलब आपको सिंपली केवीएल पूछ लिया है, तो बहुत ही सिंपल है। केवीएल का मतलब स्टेटमेंट क्या होता है ये पूछ लिया है, तो जीरो ही ऑप्शन होगा, ऑलमोस्ट सबको ये आया ही होगा। तो ऑप्शन सी जो यहाँ पे है बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, Norton's theorem is corollary of, देखो इससे पहले मैंने आपको एक PAPER सॉल्व करवाया है 2016 का, इसमें पूछ लिया था कि Thevenin's theorem is corollary of, तो वहाँ पे नॉर्टन्स थियरम आंसर था, Norton's theorem is corollary of Thevenin's theorem होगा। सो ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। ये भी रिपीटेड Question है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, बहुत ही सिंपल Question पूछा हुआ है। A single transistor can be used to build which of the following digital logic gate. आपका एक ट्रांजिस्टर से, मतलब एक ही ट्रांजिस्टर आपको दिया हुआ है, तो उससे आप क्या कर सकते हो, उससे आप नॉट गेट को जनरेट कर पाओगे। एक ही ट्रांजिस्टर है, हाँ, तो यहाँ पे एंड और और नैंड के लिए आपको दो इनपुट चाहिए, तो मतलब आपको दो ट्रांजिस्टर चाहिए। एक ही ट्रांजिस्टर आपके पास है तो आपका एक ही गेट बनेगा, मतलब नॉट गेट ही आप बना पाओगे। ऑप्शन सी जो होगा आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट Question की बात करते हैं। The decimal 43 in the hexadecimal number and BCD number system क्या होगा। देखो यहाँ पे बहुत सिंपल Question पूछा हुआ है, 43 इन द हेक्सा आपको लिखना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, 1 2 4 8 16 32, यहाँ तक ही नंबर आपको चाहिए। हाँ, 32 प्लस क्या करना पड़ेगा आपको, 32 प्लस आपका 8 करोगे तो कितना होगा, 40 होगा। 40 प्लस 3 करोगे तो 43 हो जाएगा। जो यूज़ नहीं किया उसको 0 कर दो और इसको क्या कर दो, आप हेक्स में कन्वर्ट कर लो, यहाँ पे आगे 0 0 कर दो। तो आप हेक्स में कन्वर्ट करोगे तो ये क्या आएगा, ये क्या है आपका 2 है और ये क्या है आपका 11, मतलब क्या होगा आपका बी होगा। तो 2 बी जो है ये सही होगा। तो यहाँ पे ये दो ऑप्शन से, मतलब दो ऑप्शन आपके निकल गए। अब नेक्स्ट पूछा हुआ है बीसीडी। बीसीडी जो होता है सिंपली कुछ भी नहीं, आपका वेटेड कोड जो होता है उसमें रिप्रेजेंटेशन होता है, मतलब 8421 ना, इससे में रिप्रेजेंटेशन होता है। सो सिंपली अलग अलग करना है। देखो अब यहाँ से कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करना है कि ऐसा तो एक भी ऑप्शन दिया हुआ नहीं है, ये तो हमने हेक्स में कन्वर्ट करने के लिए डेसिमल नंबर को डायरेक्टली लिखा हुआ है। अब इसी को बीसीडी में लिखोगे तो कैसे लिखोगे, 4 को लिखना है तो 4 के लिए आप 0 1 0 0, मतलब सिर्फ आपको यही देखना है, हाँ 8 4 2 1, तो 4 आपका होगा, और फिर से 8 4 2 1, ठीक है, किसके लिए आपका 3 के लिए, तो 3 के लिए 0 0 1 1, तो ये 3 लिखोगे तो ये आपका ऑप्शन बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, ये इस Question हमने बहुत सारे सॉल्व किए हैं कन्वर्जन वाले, सो होपफुली ये सबका सही होगा। ये भी रिपीट Question है, ऐसा आप कह सकते हो। नेक्स्ट Question की बात करते हैं। A bulb in a staircase has two switches, one switch being at the ground floor and the other switch as a first floor. The bulb can be turned on and also turned off. देखो यहाँ पे काफी लोग यही देखते हैं कि बल्ब can turn on, बाकी बाद में दिया हुआ है कि also can be turn off by any one of the switch irrespective of the state of other switch. The logic switching of the bulb resembles maximum, मैं आपको गारंटी के साथ बोल रहा हूँ कि मैक्सिमम मतलब ऑलमोस्ट 90% से अबव स्टूडेंट ने और गेट आंसर किया होगा। इसने इस Question पहले नहीं देखा होगा, पहली बार अटेम्प्ट कर रहे होंगे, उसने और गेट आंसर किया होगा। वो यही देखते हैं कि स्विच को ऑन कर पाएंगे, हाँ तो आपका बेसिक और गेट होता है, सिंपली दो स्विच आपके पास है, कोई भी एक स्विच ऑन रहा तो आपका बल्ब जो है वो ऑन हो जाएगा, इनमें से कोई भी एक ऑन रहा तो बल्ब ऑन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो पूछा हुआ है इस Question जो है ये भी गेट का Question है। हाँ आप बात करो इस Question की, हाँ इसरो में पूछा हुआ है, गेट में पूछा हुआ है, हाँ बहुत सारी जगह पे मतलब पिटा हुआ Question है। ओरिजिनली ये गेट में पूछा था, उसके बाद बहुत सारी जगह पे इस Question पूछ लिया है, ठीक है। सो ये इन शॉर्ट काफ़ी बार ऐसा भी पूछ लेते हैं, तो लंबा लंबा लिखा हुआ है, अदरवाइज काफ़ी बार यही पूछ लेते हैं कि टू वे स्विच बनाने के लिए, मैंने एक्चुअली एक स्टूडेंट ने मुझे डाउट भी पूछा था ये कि टू वे स्विच बनाने के लिए कौन सा गेट का यूज़ करोगे। तो ये बेसिकली आपका टू वे स्विच हुआ। टू वे स्विच मतलब क्या होता है कि आपका कोई भी एक स्विच ऑन हो तो आपका जो गेट है मतलब आपका जो बल्ब है वो ऑन होना चाहिए, तो ये कंडीशन तो है ही। लेकिन दूसरा कंडीशन यहाँ पे ये भी है, हाँ ये, ये तो 0 1 1 और 1 0 1 तो आपका और में होगा ही, तो वहाँ पे आप गलत नहीं हो। लेकिन आप गलत कहाँ पे हो, अगर आपने दोनों स्विच बंद कर दिए, हाँ मतलब दोनों स्विच आपके, आपका दोनों स्विच ऑन है, दोनों स्विच बंद कर दिए तब भी ज़ीरो होगा, यहाँ तक आपका और गेट सही है। लेकिन दोनों स्विच ऑन है तो और गेट में क्या होगा, दोनों स्विच ऑन है तो आपका बल्ब ऑन ही रहेगा, तो दोनों स्विच ऑन है, हाँ तो मतलब आपका बल्ब जो है वो ऑफ होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे टू वे स्विच है, तो दोनों स्विच एक साथ मैंने ऑन किए हैं तो आपका बल्ब क्या होना चाहिए, ऑफ भी तो होना चाहिए, मतलब कोई भी स्विच से आप ऑफ भी तो कर पाने चाहिए। हाँ दो में से एक स्विच आप ऑफ कर दो तो आपका बल्ब जो है वो ऑफ हो जाना चाहिए, दोनों स्विच ऑन, दो में से एक स्विच ऑन है तभी आपका बल्ब ऑन होना चाहिए। तो ये कंडीशन कौन सा होगा, ट्रूथ टेबल ये आएगा, और इसी ट्रूथ टेबल से आप मतलब कौन सा गेट का ट्रूथ टेबल है ये, ये एक्सॉर गेट का है। सो ऑप्शन यहाँ पे एक्सॉर गेट ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, the input in the circuit given below is always one when. देखो जब आपका इनपुट मतलब वन कब होगा, मतलब देखो ऑलवेज वन कैसे कब होगा, ये जो है Question अगेन गेट 2011 का Question है। हाँ काफ़ी लोग यहाँ पे बुलियन एक्सप्रेशन बनाता है, मैं आपको ईजी वे बताता हूँ, इसका ट्रूथ टेबल बना लो। हाँ तीन इनपुट रख दो, P Q and R and Y को ड्रॉ कर लो। ट्रूथ टेबल बनाओगे आपको इजीली समझ में आ जाएगा आपको वाई क्या होना चाहिए। हाँ वाई जो है आपका क्या होना चाहिए, वन कब रहेगा, मतलब आपका यही पूछा हुआ है। तो यहाँ पे टू और मोर इनपुट जो है आपके वन होंगे तभी आपका वाई जो है वन रहेगा। ये भी गेट का Question है, तो ऑप्शन बी जो होगा यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। हाँ आप मतलब पूरा इसका ट्रूथ टेबल ड्रॉ करोगे तो आपको इजीली जो है ये समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, ये भी गेट का Question है, मतलब इजीली ये Question देखो आपको बहुत बार बहुत सारे PAPER में रिपीटेडली पूछा हुआ है, लेकिन ऑलमोस्ट जब भी, हाँ 2030 की बात करो तो ऑलमोस्ट जब भी आपको इस Question पूछा हुआ है तब गलत ही पूछा हुआ है। बहुत सारे PAPER में मैंने आपको बताया हुआ है कि इस Question गलत पूछा हुआ है, कि पता नहीं बबल करने में या कुछ भी करने में एक, एक ना एक गलती हो ही जाती है। यहाँ भी ऐसा है। देखो सिंपली आपको मैं वन बाय वन बता दूँ, पी यहाँ पे आपको जो दिया हुआ है, हाँ ये क्या है आपका नॉर गेट है। तो नॉर गेट का जो इक्विवेलेंट होता है वो क्या होता है आपका बबल्ड एंड होता है, तो इसके सामने चार आएगा, बिल्कुल सही है। लेकिन आपका क्यू जो दिया हुआ है ये आपका नैंड गेट है, और नैंड गेट का जो इक्विवेलेंट होता है मैंने आपको बताया हुआ है कि बबल्ड नॉर होता है। हाँ तो बबल्ड मतलब सॉरी बबल्ड और होता है आपका, ना नहीं, तो बबल्ड और जो आपका होगा वो एक्चुअली टू होना चाहिए यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे एक्चुअली और की जगह पे ये एक्सॉर दे दिया है, तो ये इस Question ही गलत है। हाँ, मतलब आपका एक भी ऑप्शन मैच नहीं करेगा, तो सारे आंसर जो मतलब ये आपको जो दिया हुआ है बबल्ड एक्सनोर, हाँ ये अल्टीमेटली कुछ भी नहीं आपका एक्सॉर है। हाँ, आप आर के सामने भी एक्चुअली लिखना है तो टू लिख सकते हो यहाँ पे, ये आप ट्रूथ टेबल मतलब आप पूरा एक्सप्रेशन डिराइव करोगे तो आपको पता चल जाएगा यही है। तो एक्चुअल में आप एक्स, आपका एक्सोर होता है, हाँ वो आर के सामने थ्री भी आएगा, मतलब ए भी आप कह सकते हो। बबल एक्सनोर का मतलब एक्सनोर का एक इनपुट को अगर आप बबल कर दोगे तो भी आपको एक्सोर मिलेगा। और एक्सनोर जो होता है ऐसा, उसके सामने वन आएगा, ये भी सही है, इसके सामने थ्री आएगा, ये भी सही है, लेकिन इसके सामने टू तभी आएगा जब यहाँ पे आपका आपका जो है सिंपली नॉर गेट नहीं, सिंपली और गेट होता। यहाँ पे आपको दिया हुआ है एक्सोर, एक्सोर नहीं, यहाँ पे सिर्फ सिर्फ और सिर्फ और मतलब बबल और होना चाहिए था, तब जाके ये Question जो होगा ये सही होगा। हाँ, सो यहाँ पे इस Question में भी सबको जो है वन मार्क जो है वो दे दिया जाएगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, और डिकोडर इज, डिकोडर क्या होता है? डिकोडर जो होता है आपका कॉम्बिनेशन सर्किट होता है। सो ऑप्शन डी जो होगा आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। ये आपका 2020 में पूछ लिया था, रिपीट Question है, बहुत ईजी Question है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, the full form of the abbreviation TTL and CMOS. अब ये जो फुल फॉर्म है, मैं हमने 2013 के बहुत सारे PAPER सॉल्व किए हैं, जहाँ पे जब भी लॉजिक फैमिली की बात आई है मैंने आपको बताया है। टीटीएल का मतलब ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर लॉजिक होता है और सीमोस का मतलब कॉम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर होता है। सो आपका ये दोनों ऑप्शन जो है वो सी ऑप्शन, मतलब दोनों का फुल फॉर्म जो है बहुत सिंपल Question है, सी ऑप्शन जो है वो सही है। Next question, memory technology which leads least power supply, मतलब आपका सबसे कम पावर सप्लाई किसको चाहिए ऐसा पूछा हुआ है। तो यहाँ पे जो भी ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें ऑप्शन से सी मोस जो होता है आपको पता है उसका पावर डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो in terms of 0.01 milli volt, मतलब बहुत ही कम पावर डिस्ट्रीब्यूशन होता है। सी मोस जो है उसी को चाहिए, वही जो है वो सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट Question की बात करते हैं, the output of the combinational circuit given below is. Simply देखो यहाँ पे भी अगेन आपको बुलियन मिनिमाइजेशन पूछ लिया है, लेकिन इस Question बहुत ही लंबा हो जाएगा अगर one by one one by one step up करोगे तो। सिंपली यहाँ पे क्या करना है, इस Question जब भी दिए हो तब सिंपली ट्रूथ टेबल बना लो। ट्रूथ टेबल बना लोगे और के मैप, उसके बाद ट्रूथ टेबल बनाने के बाद क्या करना है, के मैप बनाना है। के मैप बनाओगे आप, हाँ तो इजीली देखो फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये मैंने पूरा सॉल्व किया है इसलिए मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ, हम यहाँ पूरा सॉल्व करेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा। तो यहाँ पे जीरो एंड वन मतलब मैं आपको बता दूँ के मैप बनाओगे तो एक तो यहाँ पे वन वन आएगा, मतलब आपका जब भी जीरो वन वन होगा तब वन आएगा और जब वन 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 होगा तब वन आएगा इसमें। हाँ आप आउटपुट सारे मतलब ड्रॉ करोगे। और एक कंडीशन जहाँ पे आपका ए वन होगा and B and C zero होगा, हाँ वहाँ पे जो है आपका ये वन आएगा। हाँ मतलब ये आपका वन ज़ीरो है, ठीक है। हाँ मतलब ए वन और बी वन और सी ज़ीरो होगा, मतलब ये दोनों वन वन हो गया और सी ज़ीरो होगा, उस कंडीशन में वन आएगा। अब इसको क्या करना है, मतलब इसको कंबाइन कर लेना है, मतलब के मैप से सिंपली आपका क्या हो जाएगा, B C plus A B, तो B C plus A B जो होगा वो सही आंसर होगा। तो यहाँ पे देखो ऑप्शन भी मतलब थोड़ा घुमा के दिया हुआ है क्योंकि ये गेट का Question है। हाँ गेट 2016 में इस Question जो है ये पूछ लिया था। सो यहाँ पे A B plus B C, तो ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। अदरवाइज देखो ऑप्शन देख के मैच करने जाओगे तो, तो आप इसका आंसर कर ही नहीं पाओगे, तो आपको ऐसे सॉल्व करना है, ट्रूथ टेबल बनाना है, इजीली सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, full adder consist of. Full adder जो होता है, ये Question तो बहुत बार हमने मतलब अलग अलग जगह पे सॉल्व किया हुआ है। फुल एडर में तीन आउटपुट और दो जो है मतलब सॉरी तीन इनपुट और दो आउटपुट होते हैं आपके। हाँ मतलब इनपुट में आपका ए बी सी होता है और आउटपुट में क्या होता है, सम एंड कैरी। तो आपका तीन आउटपुट और दो इन मतलब सॉरी तीन इनपुट और दो आउटपुट इन शॉर्ट। तो ऑप्शन डी जो होगा यहाँ पे आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, multiplexer is a logic circuit design to switch. Multiplexer जो आपका होता है, हाँ ये भी आपका 2022 का मतलब Question है और पिटा हुआ Question आपकी बहुत सारी एग्जाम मतलब ऐसी है जहाँ पे हमने 2013 पर सॉल्व किया है, जहाँ पे मल्टीप्लेक्सर के बारे में पूछ लिया है। सिंपल मैनी टू वन होता है आपको पता है, हाँ बहुत सारे इनपुट होता है और एक आउटपुट होता है, यहाँ पे उसका कंट्रोल स्विच होता है। So several input single output आपका ऑप्शन बी जो यहाँ पे दिया हुआ है बिल्कुल सही है। ये इस Question आपको दो बार पूछ लिया है। हाँ नेक्स्ट नेक्स्ट Question यही पूछा हुआ है, logic circuit that accept the several data input and the allows only one of them. तो ये कौन होगा आपका, मल्टीप्लेक्सर होगा, ठीक है। तो ये दो Question जो है इजीली सबको मतलब वन मार्क देने के लिए रखे गए हैं, तो सबको यहाँ पे सही आंसर मतलब होपफुली सबने दिया होगा, ठीक है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, और डायनामिक रैम, हाँ आपका जो डायनामिक रैम होता है उसके बारे में पूछा हुआ है, वो क्या होता है। देखो हमने 2016 में Question सॉल्व किया था जहाँ पे मैंने आपको स्टैटिक रैम के बारे में बताया था। वहाँ मैंने आपको बताया था कि डायनामिक रैम जो होता है उसमें रिफ्रेशिंग जो होता है वो रिक्वायर्ड होता है, हाँ, तो Information जो होता है वो स्टोर होता है in terms of capacitor. Static RAM में Information स्टोर होता है in terms of flip flop और डायनामिक रैम में Information जो होता है in terms of capacitor store होता है। वहाँ पे मैंने आपको डिटेल Solution बताया, वहाँ बताया था। तो ये Question वहीं से पूछ लिया है, ठीक है। सो यहाँ पे ऑप्शन बी जो होगा information store in terms of capacitor बिल्कुल सही आंसर है। सो ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। ये Question इसरो में भी काफी बार पूछ लिया है। इस Question की बात करते हैं, अब flip flop circuit is, flip flop का जो होता है सिंपली बाइस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर होता है, आपको पता है। सो ऑप्शन बी जो आएगा यहाँ पे आपका सही आंसर आएगा। आप गुजरात 2013 में जाके देखोगे तो वहाँ पे इस Question जो है ये पूछा हुआ है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, circuit shown in the figure is, आपको यहाँ पे जो सर्किट दिया हुआ है वो किसका है। सिंपली आपका देखो ये आपका फर्स्ट क्लॉक पे ऑन होगा और जब ये आपका दूसरा मतलब नेगेटिव क्लॉक आएगा तब ये दूसरा ऑन होगा। तो ये सिंपली आपका क्या है, मास्टर स्लेव फ्लिप फ्लॉप है।
सो ऑप्शन डी जो होगा ये सही आंसर होगा। हाँ, मास्टर पहले एक बार होना होगा, उसके बाद मास्टर जो होता है, हाँ मतलब उसे पॉजिटिव एज ट्रिगर, आप नेगेटिव एज ट्रिगर ऐसा भी कह सकते हो अगर आपने क्लॉक दिया हुआ है ऐसा तो। सो यहाँ पे आपका ऑप्शन डी जो होगा ये बिल्कुल सही आंसर होगा, ऐसा आप कह सकते हो। और यही Question जो है मतलब इसके मास्टर स्लेव फ्लिप फ्लॉप के बेस में नेक्स्ट Question आपको पूछ लिया है। Master slave flip flop is also called as, इसको आप क्या कह सकते हो, अगेन आपका E S E two thousand twenty twenty, मतलब आपका ट्वेंटी ट्वेंटी का जो है टू थाउजेंड ट्वेंटी का ये PAPER है जो उसमें इस Question पूछ लिया था। मास्टर स्लेव फ्लिप फ्लॉप जो होता है उसे आप पल्स ट्रिगर भी कह सकते हो, जैसे मैंने आपको बताया हाँ कि positive edge trigger, level edge trigger, आपका नेगेटिव एज ट्रिगर। और इन जनरल आप बात करने जाओगे अगर तो आपका जो फर्स्ट होता है मतलब मास्टर जो होता है उसे एज ट्रिगर कहा जाता है और स्लेव जो है वो as a level trigger work करता है एक्चुअल में। सो, आपका एक्चुअल में मास्टर स्लेव फ्लिप फ्लॉप जो है वो पल्स ट्रिगर फ्लिप फ्लॉप है, ये भी आप कह सकते हो। और ऑप्शन ए जो यहाँ पे दिया हुआ है वो सही आंसर है, ऐसा आप यहाँ पे कह सकते हो। नेक्स्ट Question की बात करते हैं। Successive approximation technique is use for, successive approximation मतलब आपका सात का होता है आपका सक्सेसिव अप्रोक्सीमेशन रजिस्टर, इसके लिए यूज होता है एडीसी कन्वर्जन में, मतलब Analog डिजिटल कन्वर्जन में। सो ऑप्शन ए जो होगा यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा, ऐसा आप कह सकते हो। सो यहाँ पे ऑप्शन ए बिल्कुल सही दिया हुआ है। Next question, modulation index of AM wave is change from zero to one, the transmitted power is. पिटा हुआ Question है, हमने सॉल्व भी किया हुआ है प्रीवियस 2013 के PAPER में। यहाँ पे इंक्रीज बाय 50% जो है वो आंसर आएगा। इस Question बहुत बार बहुत सारे एग्जाम में पूछ लिया है, हाँ बहुत ही पिटा हुआ Question है। और कहाँ से उठाया है, बेसिकली कैनेडी से। नेक्स्ट Question जो है सेम ये भी कैनेडी से उठाया हुआ Question है, ये भी बहुत सारे एग्जाम में पूछ लिया है। हाँ यहाँ पे आपको पूछा हुआ है कि modulation index of the AM wave change from zero to one, तो ट्रांसमिटेड पावर क्या होगा, इंक्रीज बाय 50%, ये हमने कर लिया। यहाँ पे पूछा हुआ है नेक्स्ट कि आपका एक न्यू वन जो है वो 0.3 है, न्यू टू जो है वो 0.4 है, तो आपका टोटल न्यू जो है वो क्या होगा, तो nu total under of nu one square plus nu two square होगा। तो यहाँ पे ये भी आपका आप बोल सकते हो 2022 में पूछा है, इससे पहले भी बहुत सारे PAPER में इस Question जो है पूछ लिया है, कैनेडी का Question है। सो ऑप्शन यहाँ पे बी जो है सही आंसर, सॉरी ऑप्शन सी मतलब आपका, हाँ अंतर 0.5 जो है सही आंसर होगा, क्योंकि आपका अंडर रूट 0.3 का स्क्वायर करोगे मतलब और 0.4 का स्क्वायर करोगे, सो आपका पावर को बाहर निकाल लो तो three square plus nine four square plus sixteen मतलब अंडर रूट 25 5 हो जाएगा, और पावर को again two raise to minus two होगा, तो अंडर रूट करोगे टेन रेस टू माइनस वन होगा, तो 0.5 जो है आपको आंसर मिल जाएगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, output of the balance modulator contain, आपका जो बैलेंस मॉड्यूलेटर होता है वो किसके लिए यूज होता है। हाँ ये Question जो है बहुत ही मतलब पीटा हुआ Question है, बहुत सारे एग्जाम में पूछ लिया है। बैलेंस मॉड्यूलेटर जो होता है बेसिकली आपका डीएसबी का डिमॉड्यूलेशन करने के लिए यूज होता है।
मतलब डबल साइड बैंड, मतलब क्या करना है, कैरियर को सप्रेस करना है। तो यहाँ पे बस ऑप्शन में कैरियर नहीं आना चाहिए। तो देखो यहाँ भी दिया हुआ है, यहाँ भी दिया हुआ है, यहाँ भी दिया हुआ है। तो इन शॉर्ट यहाँ पे कैरियर जो है वो नहीं होना चाहिए। तो आपका ऑप्शन डी जो होगा क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। Modulation frequency L S B and U S B आपको डबल साइड बैंड में यही तो मिलता है, ठीक है। सो कैरियर को क्या कर देगा वो, बैलेंस मॉड्यूलेशन जो है वो सब्ट्रैक्ट मतलब सप्रेस कर देगा। सो यहाँ पे ऑप्शन डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट Question पूछा हुआ है, the difference between phase and frequency modulation lies in the different definition of the modulation index. Option D सही होगा। ये भी कैनरी का Question है। गिनते जाना आप, अब जैसे आपका लास्ट ईयर PAPER में कैनरी के बहुत सारे Question पूछ लिए थे, काफ़ी सारे लास्ट ईयर के और काफ़ी सारे नए सीधे कैनरी से उठा के यहाँ भी आपको Question जो है वो पूछ लिए हैं। ओके, नेक्स्ट Question की बात करते हैं, which of the following is not advantage of F M over A M. ये भी कैनरी का Question है आपका। गुजरात 2013 में आप देखोगे तो वहाँ भी इस Question पूछ लिया था कि आपका जो बैंडविड्थ होता है, हाँ, वो लोअर बैंडविड्थ रिक्वायर्ड है, सो एडवांटेज नहीं है ये, मतलब एफ एम का पी एम देखो कि आपका एफ एम में जो होता है वो आपको ज़्यादा बैंडविड्थ चाहिए, हाँ, सो इसीलिए ये इसका डिसएडवांटेज हो जाएगा, एडवांटेज नहीं होगा। तो ऑप्शन बी जो होगा यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। इस Question जे एल IC में पूछ लिया है और आपका JTO भी गुजरात 2013 में पूछ लिया था और इस Question भी कैनेडी का है। क्वांटाइजेशन नॉइस अकर्स इन, ये भी कैनेडी का Question है, हालांकि बहुत इस Question है, आपको पता है पीसीएम जो होता है, हाँ, उसमें क्वांटाइजेशन नॉइस जो है वो आता है। अगेन 2013 के बहुत सारे PAPER हमने सॉल्व किए हैं जहाँ पे इस Question जो है ये पूछा हुआ है। Next, Hartley Shannon theorem sets the limit of a channel capacity. आपको पता है चैनल कैपेसिटी थियरम होता है, हाँ, C is equal to B log to one plus S N R और सिग्नल टू नॉइस रेशियो आप ऐसा कह सकते हो। सो ये जो है आपको ये होता है आपका शैनन हार्टली थियरम, जो आपको मैक्सिमम कैपेसिटी ऑफ चैनल क्या होगा at a given noise level आपको बताएगा। सो ऑप्शन बी जो होगा यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। ये भी बीटा हुआ Question है, हाँ, बहुत सारी जगह पे पूछ लिया है। ये भी हमने 2013 के बहुत सारे PAPER जो सॉल्व किए हुए हैं उसमें से एक Question PAPER में पूछ लिया था। The modulation system inherently most noise resistance is, तो यहाँ पे जो आपका मॉड्यूलेशन सिस्टम होगा जिसमें आपको मैक्सिमम नॉइस रेजिस्टेंस जो है वो मिलेगा, ऐसा कौन सा होगा आपका, आपका पीसीएम होगा, पल्स कोड मॉड्यूलेशन, हाँ, जिसमें आपका पीसीएम का एडवांटेज तो सबसे बड़ा यही होता है कि आपका नॉइज जो है वो बाई लार्ज में रिड्यूस कर देता है। बहुत सारे PAPER हमने सॉल्व किए हुए हैं जहाँ पे रिपीटेडली मैंने आपको बताया हुआ है कि पीसीएम का सबसे बड़ा एडवांटेज है जो आपका नॉइज जो है वो रिड्यूस कर देगा, ठीक है। सो ये भी रिपीटेड Question कह सकते हो आप, और ये भी एक्चुअली में कैनेडी का ही Question है। Next question, which of the following pulse modulation system is analog, ये भी कैनेडी का Question है। हाँ, आपका ऑप्शन पी डब्ल्यू एम जो सी होगा ये भी सही आंसर होगा। मतलब यहाँ पे ये भी रिपीटेड Question है, पिटा हुआ Question हमने बहुत सारे PAPER सॉल्व किए हैं, इसमें इस PAPER में ये पूछ लिया था। आपका P C M, differential P C M, मतलब डी पी सी एम और डेल्टा जो होता है वो डिजिटल communication में होता है। पी ए एम, पी पी एम और पी डब्ल्यू एम ये आपका जो होता है ये पल्स मॉड्यूलेशन सिस्टम है, लेकिन वो Analog है, ठीक है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, और system which several channel are interleaved and then transmitted together is known as, ये आपका अगेन 2022 का Question PAPER जो था उसमें पूछ लिया था। हालांकि ये भी कैनेडी का इस Question है और यहाँ पे जो आंसर आएगा आपका F D M, frequency division multiplexing, जहाँ पे बहुत सारे चैनल का आप इंटरलीविंग करते हो और then एक साथ उसको ट्रांसमिट कर देते हो, तो इसे क्या कहते हैं। और एफ डी एम यही Question, मतलब दूसरा ये भी सेम टू सेम 2020 में पूछ लिया था, सिक्स सेम पूछा हुआ है। टाइम डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग जो होता है उस interleave pulse belonging to different transmission, मतलब आपको इंटरलीविंग तो करोगे लेकिन आप डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे ट्रांसमिट करोगे, हाँ, अलग अलग टाइम स्लॉट पे अलग अलग चैनल ट्रांसमिट करोगे, तो इसको कहते हैं टाइम डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग। सो ये दोनों Question है, मतलब आपका टी डी एम और एफ डी एम दोनों Question 2020 में आपको पूछ लिए थे, सेम Question, और ये Question भी आपके कैनेडी के Question है। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे भी आपको जितने भी मतलब ऑलमोस्ट communication के Question पूछे हैं सारे अगेन कैनेडी से ही उठा के पूछ लिए हैं। Next question, microlink repeaters are typically 50 kilometre apart due to the curvature of earth. हाँ, सो ये भी पिटा हुआ Question है, ये भी Question है 2013 के PAPER में जो सॉल्व किए है वहाँ बात की थी, और ये भी कैनेडी का इस Question है। ठीक है, नेक्स्ट Question में हम आगे बढ़ते हैं। Which of the following type of the fibre suffers from modal dispersion. इसमें से कौन से फाइबर में मॉडल डिस्पर्जन होता है? सो, देखो, एक तो सिंगल मोड होगा तो, तो मॉडल डिस्पर्जन की बात ही नहीं होगी। हाँ, सो यहाँ पे ये दो ऑप्शन तो आपके ऐसे ही निकल जाएंगे। सिंगल मोड है तो मल्टी मोड जब है ही नहीं, मॉडल डिस्पर्जन मतलब होता क्या है, इंटर मोड, आपके एक से ज़्यादा मोड है तो इंटर मोड डिस्पर्जन मतलब दो मोड एक, एक साथ मिल जाए तो आप फिर है वो सेपरेट नहीं कर पाओगे, इसे कहते हैं मॉडल डिस्पर्जन। हाँ, तो इसकी वजह से जो होता है, होता है कहाँ पे एक्चुअली मल्टी मोड में होगा तो सिंगल मोड तो होगा ही नहीं। मल्टी मोड स्टेप इंडेक्स जो आपका होता है, हाँ, उसमें ये एक्चुअली आता है, काफ़ी बार दो मोड मिल जाते हैं आपका मल्टी मोड स्टेप इंडेक्स का, मतलब आप, अ, रफली ड्रॉ करोगे तो ऐसा मिलेगा। लेकिन जो ग्रेडियंट, ग्रेडियंट इंडेक्स आप यूज़ करते हो, हाँ, जिससे यहाँ पे आप ऐसा ड्रॉ करते हो, तो उसमें क्या हो जाता है, इंटरमोड डिस्पर्शन जो है वो सप्रेस हो जाता है। हाँ, इसलिए ग्रेडियंट इंडेक्स जो होता है उसका यूज़ किया जाता है। सो यहाँ पे मल्टी मोड स्टेप इंडेक्स आपका जो होगा वो बिल्कुल सही आंसर होगा, ऑप्शन सी जो आपको दिया हुआ है बिल्कुल सही आंसर ऐसा आप कह सकते हो। नेक्स्ट Question ऑप्टिकल फाइबर का ही पूछ लिया है, numerical aperture in the optical fibre communication मतलब किसके लिए यूज होता है, मतलब न्यूमेरिकल एपार्चर जो होता है वो आपका लाइट गैदरिंग कैपेबिलिटी होता है। अल्टीमेटली लाइट कलेक्टिंग और लाइट गैदरिंग कैपेबिलिटी जो आपका होता है वो क्या होता है, आपका न्यूमेरिकल एपार्चर होता है। सो ऑप्शन बी जो यहाँ पे दिया हुआ है बिल्कुल सही आंसर है, बहुत ही इजी Question है यहाँ पे। नेक्स्ट Question जो पूछ लिया है, which of the following satellite system is most often used for the GPS। देखो सैटेलाइट सिस्टम पूछा हुआ है, यहाँ पर सैटेलाइट नहीं पूछा हुआ है। हाँ, का, का मतलब काफी लोग मुझे बता रहे थे कि सर सैटेलाइट होगा तो आपका आंसर जो होगा जियो स्टेशनरी सही आंसर आएगा, लेकिन यहाँ पे सैटेलाइट नहीं पूछा हुआ, सैटेलाइट सिस्टम पूछा हुआ है। तो सैटेलाइट सिस्टम की आप बात करो मतलब आपको जियो सिंक्रोनस है, लो अर्थ ऑर्बिट है और मीडियम अर्थ ऑर्बिट इसमें बताना है। तो आपका जीपीएस होता है जब इनिशियली स्टार्ट हुआ तो 24 सैटेलाइट का कॉन्स्टेलेशन जो है इसका यूज किया जाता था जीपीएस को, मतलब ग्लोबल पोजीशन सिस्टम के लिए, जो कौन से ऑर्बिट में रखा गया था, मियो में, मीडियम ऑर्बिट में रखा गया था, जो मैंने पढ़ाया था वहां पे बताया भी था। सो ऑप्शन डी जो यहाँ पे होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट Question देखो, ये Question जो है ये Question अगेन एम्बिग्यूटी वाला Question है और इससे पहले भी एक बार पूछ लिया है, इस Question में भी आपको ग्रीवेंसेस उठाना है तो उठा सकते हो। इस Question केरला 2013 के PAPER में पूछ लिया है इससे पहले।
जहाँ पे मैंने आंसर बताया हुआ है, जहाँ पे एक स्टूडेंट ने डाउट भी पूछा था, हाँ यही कि सर क्या यहाँ पे ऑप्शन भी सही नहीं होगा, क्योंकि ये कैनेडी का Question है जहाँ पे ऑप्शन भी सही दिया हुआ है। It is not real stationary at all but orbit the earth with the 24 hour period. लेकिन देखो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होता है वो with respect to earth stationary होता है, तो यहाँ पे क्योंकि नॉट वर्ड लिखा हुआ है इस ऑप्शन को आप गलत ठहरा सकते हो। हाँ, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट नाम इसलिए दिया हुआ है जियो स्टेशनरी कि with respect to earth stationary होता है, तभी तो आपका जो ऑर्बिट पीरियड होता है विथ अर्थ वो 24 आवर का होता है, क्योंकि अर्थ आपको पता है कि आपका एक दिन कितने का होता है, मतलब एक दिन कितने घंटे का होता है, 24 आवर का। तो इसलिए जियो स्टेशनरी सैटेलाइट भी उसी के हिसाब से घूमता है, ठीक है। सो यहाँ पे ये ऑप्शन आप गलत कह सकते हो, लेकिन ये ऑप्शन बिल्कुल सही है, option D is located at the height of 35,800 kilometre to ensure global coverage. यहाँ पे काफी बार 36,000 किलोमीटर लिख देते हैं, काफी बार 35,000 एग्जैक्टली 35,786 किलोमीटर होता है। तो ये मतलब आप ऐसा नहीं कह सकते कि ये 4-5 किलोमीटर का डिफरेंस है, कि आप बहुत लंबा डिस्टेंस जो है कैलकुलेट कर रहे हो। तो यहाँ पे ऑप्शन डी मेरे हिसाब से सही होना चाहिए, तो इसमें आपको क्वेश्चन करना है तो कर सकते हो। कोई भी बुक में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि जियो स्टेशनरी सैटेलाइट जो होता है वो located at the height of 35,800 kilometre to ensure the global coverage. हाँ, और इसीलिए मतलब ऑप्शन डी जो यहाँ पे होगा ये सही होना चाहिए। और मैं सेम बात आपको 2013 में जब केरला के Question PAPER में सॉल्व करवाया था तब भी बताया था। नेक्स्ट Question की बात करते हैं। देखो ये भी मैं कहूँगा रिपीटेड Question है, क्योंकि हमने जितने भी object oriented programming based question solve किए हैं ऑलमोस्ट मैंने आपको हर जगह पे बताया हुआ है कि abstraction, encapsulation, polymorphism and inheritance, ये चार जो होते हैं ये मेन फीचर होते हैं ओओपी के। और इस Question यहाँ पे पूछ लिया है which of the following are essential features of the OOP. तो एसेंशियल ये चार फीचर होते हैं, तो ऑप्शन 1 एंड ऑप्शन 4 मतलब ऑप्शन बी जो यहाँ पे होगा बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, which of the following high level language support the concept of class and object. Again class and object मतलब ओओपी होगा, तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग कौन सा यहाँ पे दिया हुआ है, मतलब ये भी एक ही दिया हुआ है सी प्लस प्लस, तो ये सही होगा। ये Question अब इससे पहले JTO 2013 हरियाणा का PAPER हमने जो सॉल्व किया था वहाँ मैंने आपको बताया था कि वहाँ ऐसा पूछ लिया था कि which of the following language is object oriented programming language, तो वहाँ पे सी प्लस प्लस सही आंसर था। यहाँ पे थोड़ा घुमा के पूछा है कि क्लास एंड ऑब्जेक्ट किसमें यूज होता है, तो आपका ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में यूज होता है। सो यहाँ पे ऑप्शन सी प्लस प्लस जो आपका ऑप्शन डी जो होगा ये बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, a system program use to translate directly assembly language to the machine language, तो इसे हम क्या कहेंगे, इसे असेंबलर कहेंगे। ये Question भी जो है 2013 के एक Question Paper Solution में मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, a GaAs is doped with the silicon such that an silicon atom occupy gallium and the arsenic is doped with the GaAs crystal, तो आपका कौन सा स्टेटमेंट सही होगा? सिंपली आपको क्या करना है, गैलियम एंड आर्सेनाइड। देखो अब काफ़ी सारे लोग जो है इस Question को देख के इस तरह की इस Question टफ पूछ लिया है, हाँ, या समझ में ही नहीं आया, काफ़ी लोगों ने मतलब ऐसा ऐसा बताया। इस Question जो है एक्चुअली मैं आपको बता दूं, इस Question जो है ये गेट 2013 का है, गेट 2017 का, सॉरी। इस Question जो है ये गेट 2017 में पूछा हुआ Question है। सिंपली गैलियम आर्सेनाइड जो आपका होता है, कौन सा मैंने आपको बताया हुआ है, एक्चुअली मैं इसको कह सकता हूँ कि ये भी कॉन्सेप्ट रिपीट्स Question है। गैलियम मतलब आपका क्या होता है, ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी। यहाँ आपको मैंने बताया था बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम, ये ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी है। और आपका फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी, बिस्मथ, ये पेंटावेलेंट इंप्योरिटी है। सो गैलियम जो आपका होता है ये ट्राइवेलेंट होता है, आर्सेनिक जो होता है ये आपका पेंटावेलेंट इंप्योरिटी है। जीए है मतलब आपका गैलियम जो होगा उसमें आपका एन डोपेंट यूज होगा और आर्सेनिक जो होगा उसमें आपका पी डोपेंट यूज होगा। तो आपका ऑप्शन यहाँ पे ए जो दिया हुआ है बिल्कुल सही आंसर है, ऐसा आप कह सकते हो। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग, मतलब यहाँ पे आपको ग्रुप दिया हुआ है zener diode, solar cell, laser diode और एवालांच फोटो डायोड की बात की हुई है। तो हमने 2013 में बहुत सारे PAPER सॉल्व किए हुए हैं जहाँ पे मैंने आपको ऐसे मतलब पूछे हुए हैं कि कौन सा बायसिंग यूज होगा, मैंने बताया हुआ है। जेनर डायोड जो होता है रिवर्स बायस में यूज होता है, सोलार सेल रिवर्स बायस में होता है, एवालांच फोटो डायोड भी रिवर्स बायस में होता है, लेजर डायोड जो होता है ये फोटो बायस में होता है। सो आर के सामने क्या आएगा, वन आएगा, बाकी सबके सामने टू आएगा। सो ऑप्शन कौन सा सही होगा, सी जो ऑप्शन होगा बिल्कुल यहाँ पे सही होगा। मैंने एक बार आपको पूछा भी था एक डाउट में एक जगह पे कि आप नाम मतलब लिस्ट करके दो मुझे जो जो डायोड जो है रिवर्स बायस में यूज होते हैं। काफ़ी लोगों ने कमेंट भी किया था, होपफुली ये सबका सही होगा। ये इस Question जो है बहुत सारे एग्जाम में रिपीटेडली पूछ लेते हैं। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, Zener diode when use in the voltage stabilization circuit is bias in. Zener diode जो होता है आपका रिवर्स ब्रेकडाउन रीजन में जो है बायसिंग किया जाता है। हाँ, इससे पहले इस Question 2013 आपका आसाम 2013 का जो मैंने PAPER सॉल्व करवाया था वहाँ पे पूछ लिया था। हाँ, और वहाँ पे actually reverse bias and reverse breakdown region option दिया हुआ था, यहाँ पे आपको रिवर्स ब्रेकडाउन रीजन जो है ऑप्शन दिया हुआ है। ठीक है, तो आप जब बायसिंग करोगे जेनर डायोड का, ठीक है, तो वो रिवर्स बायस में करते हो मतलब और, और बिलो ब्रेकडाउन वोल्टेज नहीं, मतलब आपका जो ब्रेकडाउन वोल्टेज होता है, हाँ, उसमें मतलब आप बिलो ब्रेकडाउन वोल्टेज आपका जेनर डायोड वर्क करता है। ठीक है, तो आप एक्चुअली आपको बोलना है तो ऐसा भी बोल सकते हो। काफ़ी लोग ये भी आर्ग्यूमेंट करेंगे कि सर यहाँ पे ऑप्शन ये भी सही है, reverse bias region below the breakdown voltage. तो बायसिंग जो होता है वो रिवर्स ब्रेकडाउन रीजन में होता है, डायरेक्टली आप ऐसा कह सकते हो। हाँ, सो एक्चुअली आप अगर वर्ल्ड वाइज देखने जाओ तो ये जो आपका हुआ रिवर्स बायस, देखो यहाँ पे आप रिवर्स बायस में ड्रॉ करोगे इसका कैरेक्टर का पता चलेगा, ये होता है। ठीक है, ये Question एक बार गेट में भी पूछा हुआ है, ये Question जो है एक बार इसमें भी पूछा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शंस जो है वो थोड़े कंफ्यूजिंग कर दिए हैं, बाकी यहाँ पे ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, तो आपका रिवर्स ब्रेकडाउन रिवर्स बायस में यूज करोगे तो रिवर्स ब्रेकडाउन रीजन जो है इसमें आप जनरली बायसिंग जो है जेनर डायोड का करते हो। ठीक है, नेक्स्ट Question की बात करते हैं, photo diode is normally, photo diode जो होता है आपका अगेन रिवर्स बायस डायोड है, ये भी मैंने आपको मतलब बहुत बार देखो रिवर्स बायस डायोड पे सारे Question जो है तीन Question पूछ लिए। हाँ, और ये Question हालांकि आपका 2020 में भी पूछा था, सो ये रिपीटेड Question है, यहाँ पे ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट Question बहुत ही बढ़िया पूछा हुआ है, program is execution, program in execution मतलब प्रोग्राम आपका चल रहा है तो उसे क्या कहोगे। काफी लोग यहाँ पे जो है वो इंस्ट्रक्शन मार्क किए होंगे, लेकिन इंस्ट्रक्शन तो सेट ऑफ मतलब सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस जो होता है उसे प्रोग्राम कहा जाता है। जो प्रोग्राम चल रहा है, प्रोग्राम एग्जीक्यूशन में है, उसे प्रोसेस कहा जाता है। सो ऑप्शन यहाँ पे बी जो होगा ये बिल्कुल सही आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट Question की बात करते हैं। ये भी रिपीट्स Question है, ऐसे बहुत सारे Question हमने सॉल्व किए हुए हैं। हाँ, तो ये कॉन्सेप्ट रिपीट्स Question ऐसा है कह सकता हूँ, हालांकि सेम टू सेम शायद ना पूछा हो कहीं, लेकिन बहुत सारे Question हमने एड्रेसिंग लाइन वाले सॉल्व किए जहाँ मैंने आपको बताया है कि two raise to address line plus data line ऐसा होता है। सो ये एन जो एड्रेस लाइन है, तो यहाँ पे 16 के बाइट मेमोरी आपको चाहिए। 16 के बी मतलब क्या होगा, 16 मतलब two raise to four into two raise to ten, मतलब क्या होगा अल्टीमेटली टू रेस टू फोर्टीन आपको जो है वो चाहिए एड्रेस लाइन, और 8 डेटा लाइन चाहिए। तो यहाँ पे क्या पूछा हुआ है कि कितने एड्रेस लाइन चाहिए, तो एड्रेस लाइन आपको कितने चाहिए, 14 चाहिए। सो ऑप्शन सी जो होगा यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा, ऐसा आप कह सकते हो। नेक्स्ट Question यहाँ पे पूछा हुआ है, which method bypass the CPU for certain type of data transfer. कौन सा मेथड जो है सीपीयू को बाईपास कर देगा। तो 2013 में बहुत सारे PAPER हमने सॉल्व किए हुए हैं जहाँ पर रिपीटेडली मैंने आपको बताया हुआ है। डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस डीए में जो होता है उसमें सीपीयू को बाईपास कर दिया जाता है, डायरेक्टली जो है वो आपका डिस्क जो होता है वो आपका जो इनपुट आउटपुट मेमोरी जो होता है उसके साथ कनेक्ट करके डेटा ट्रांसफर कर लेता है। तो इसमें ऑप्शन आपका सी जो है बिल्कुल सही आंसर है, ऐसा आप कह सकते हो। Next question, which of the following is the correct sequence of the steps for executing an instruction during the CPU's processing? CPU के प्रोसेस करने के लिए ये भी मैंने आपको बताया हुआ है, बहुत सारे जगह पर Question पूछा हुआ है कि सबसे पहला जो है वो क्या होगा, सबसे पहला फैच होगा, ठीक है। तो दो ऑप्शन तो ऐसे ही निकल गए, फैच होगा जो सबसे पहला होगा। फैच करने के बाद क्या करोगे आप, फैच करने के बाद डिकोड करोगे, उसके बाद रीड करोगे, उसके बाद एग्जीक्यूट करोगे और फिर स्टोर करोगे डेटा को। सो ऑप्शन यहाँ पे डी जो दिया हुआ है बिल्कुल सही आंसर है। बहुत ही सिंपल Question है। नेक्स्ट Question की बात करते हैं, with reference to microprocessor RISC stand for. हाँ, बहुत सारी जगह पे मतलब मैंने आपको प्रीवियस PAPER Solution में ये भी बताया हुआ है, इसका जो फुल फॉर्म होता है आपका रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट Computer. तो ऑप्शन बी जो यहाँ पे होगा बिल्कुल सही आंसर होता है आपका रिस्क एंड सिक्स। हाँ, दो टाइप आप जो है वो यूज करते हो जनरली। नेक्स्ट बात करते हैं, thermocouple is use for the measurement of. Thermocouple जो आपका होता है नाम से पता चल जाएगा कि टेम्परेचर के लिए यूज जो है वो होता है। सो ऑप्शन बी जो होगा ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, ऐसा आप कह सकते हो। JTO LIC 2016 वहां पे इस Question जो है इससे पहले पूछा हुआ है। Which of the following term applies to troposcatter propagation. Troposcatter propagation में क्या होता है, फेडिंग होता है। अगेन देखो, अगेन स्टार्ट हुए किस किस Question, कैनेडी के Question. हाँ, सारे रिपीट्स Question है, सारे कैनेडी के Question है। Next, high frequency waves are ट्वेंटी में भी पूछ लिया था ये, affected by the solar cycle, option D यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। Frequencies in the UHF range propagate by the means of space wave, 2020 में पूछ लिया था। ये सारे कैंडिडेट के Question है। हाँ, आपका ऑप्शन डी जो होगा यहाँ पे आंसर होगा। Tropospheric scatter is use with frequency in the range of UHF, ये भी आप कह सकते हो ट्वेंटी का Question है और ये भी कैनेडी में पूछा हुआ है। हालांकि ये इससे पहले आप बात करो तो आपका ट्वेंटी में तो नहीं, मतलब सारा इस Question की बात करें तो, तो गुजरात 2013 वहां पे भी इस Question जो है आपको पूछ लिया हुआ है। Next question, electromagnetic waves are refracted when they are, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का रिफ्लेक्शन कब होता है, जब डिफरेंट डायइलेक्ट्रिक होता है तभी। ये भी कैनेडी का Question है। हाँ, pass into the medium different dielectric constant, तो ये सारे Question जो होपफुली आपके सही हो गए। नेक्स्ट Question यहाँ पे पूछा हुआ है, when micro signal follow the curvature of the earth this is known as the ducting. ये भी आपका इससे पहले जो है आपको ये Question डक्टिंग वाला भी जो है ये 2019 के PAPER में पूछ लिया था, JTO 2019 का जो PAPER है उसमें, और ये भी कैनेडी का Question है। Then ये भी कैनेडी का Question है। और रबी measures must be cooled because it can operate at the room temperature. हाँ, वो कूलिंग इसलिए किया जाता है कि आप रूम टेम्परेचर पे जो है उसका यूज कर पाओ, ठीक है। ये भी कैनेडी का Question है। Next, the tunnel diode, tunnel diode जो होता है उसमें बहुत ही हाई डॉपिंग किया जाता है, हाँ, ताकि आपको टनल की इफेक्ट जो मिले। ये आपको 2019 में पूछ लिया था। So tunnel diode use a high doping level to provide the narrow junction, option C again Kennedy का Question है, ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही आंसर होगा। तो ये सारे Question जो थे अगेन ऊपर भी हमने देखे, हाँ लाइन में कैनेडी के Question है, यहाँ भी सारे कैनेडी के Question है। तो मैंने आपको इसलिए कैनेडी का पीडीएफ जो है वो ग्रुप में शेयर किया था ताकि आप इजीली जो है वो रिवाइज कर पाओ और जिसने भी वो देखा होगा सबके आंसर सारे सही होंगे। नेक्स्ट Question यहाँ पे पूछा हुआ है, find the correct match between the group 1 and 2। आपका varactor diode, pin diode, zener diode, Schottky diode ये दिया हुआ है। तो देखो वेरेक्टर डायोड जो होता है सिंपली आपको पता है कि ट्यूनिंग के लिए यूज होता है, तो इसमें 3 आएगा। और जेनर डायोड जो होता है आपको पता है वोल्टेज रेफरेंस के लिए यूज होता है, तो 1 आएगा। ई थ्री और जी वन देखोगे तो आपको एफ ऑप्शन मिलेगा, ऑप्शन सी, तो डायरेक्ट ऐसे ही आपका सोल्व हो जाएगा। हालांकि आपका पिन डायोड जो होता है एज करंट कंट्रोल एटेन्यूएटर यूज होता है, और शॉटकी डायोड जो होता है as high frequency switch use होता है, ये भी सही आंसर ही है। तो यहाँ पे ये मैं कह सकता हूँ कि रिपीट Question है, ऐसे ग्रुप वाले Question जो है ऐसे भी मैं आपको बहुत सारे बहुत सारे जगह पे करवा चुका हूँ। तो ऑप्शन सी जो होगा यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। Next question, wavelength of the wave in wave guide, ये भी 2013 के PAPER सॉल्व किया था जहाँ पे पूछ लिया था। हाँ, ये आपका जो होता है वो क्या होता है, greater than free space length होता है, और ये भी कैनेडी का Question ही है, ठीक है। सो ऑप्शन यहाँ पे ये जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा।
Which oscillator is used to provide frequency in the micro region? Micro में कौन सा ऑसिलेटर का यूज होता है? क्लिस्ट्रॉन होता है, वेन ब्रिज, हार्टली और क्रिस्टल जो है ये तो माइक्रो में नहीं होता। आपका क्लिस्ट्रॉन जो होता है ये माइक्रो ऑसिलेटर है। सो बहुत ही सिंपल Question है, ऑप्शन डी जो है आपका यहाँ पे सही आंसर है, ऐसा आप कह पाओगे। नेक्स्ट Question आपको पूछा हुआ है, directivity of an antenna array can be increase by adding more antenna element and the larger number of element. तो उसका एडवांटेज क्या होगा आपको? It will increase the effective area of the antenna. वो क्या करेगा, एरिया ऑफ द एंटेना जो इफेक्टिव एरिया होगा वो इंक्रीज कर देगा। इस Question जो है इससे पहले गेट 2015 में पूछ लिया था और ये Question यहाँ पे रिपीटेड पूछ लिया है। सो ऑप्शन यहाँ पे एक्चुअली सी जो होगा ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगेन नेक्स्ट कैनरी का Question पूछा हुआ है, which of the following consist of a non resonant antenna. तो आपका रॉम्बिक एंटेना जो होगा ये नॉन रेजोनेंट है। सो ऑप्शन यहाँ पे आपका ये सही आंसर होगा। और इस Question आपको शायद 2022 में पूछ लिया था, तो ये भी रिपीट्स Question है, ऐसा आप कह सकते हो। Which of the following antenna is the best excited from the waveguide, ये भी रिपीट्स Question है। हाँ, हमने बहुत सारे PAPER सॉल्व किए हुए हैं, जहाँ मैंने एक जगह पे आपको बताया था कि हॉर्न जो होता है, हाँ वो आ, उसका एक्साइटेशन जो होता है वो मतलब आ, आपका वेवगाइड से किया जाता है। एक्चुअली हॉर्न जो है एक वेवगाइड ही होता है। हाँ, आपका अगर उसका शेप जो देखो तो शेप जो होता है वो ऐसा होता है, इसलिए इसको हॉर्न कहा जाता है। और मतलब ओपन होता है एक एंड से वेवगाइड जो एक्साइट किया जाता है दूसरे एंड पे ओपन होता है। और ऑप्शन बी जो है यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर आएगा। इसका हॉर्न मतलब उसके अलग अलग दो टाइप भी होते हैं, सेक्टोरल हॉर्न होता है, पैरामिडल हॉर्न होता है, उसका बहुत सारे अलग अलग एप्लीकेशन में उसका यूज होता है। Next, helical antenna use for selecting because of the circular polarization, तो पिटा हुआ Question है, आपकी भी, भी बहुत सारी एग्जाम में बहुत सारी जगह पूछा हुआ है, कैनरी का Question है और आपका 2020 में भी इस Question पूछ लिया था। ऑप्शन ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। और लास्ट Question जो है ये भी पिटा हुआ Question है। हाँ, ये भी आपका अगर बात करो तो गेट 2014 में सबसे पहले पूछा था, उसके बाद बहुत सारी एग्जाम में इस Question जो है पूछ लिया है। पॉइंट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सोर्स जो आपका होता है आइसोट्रोपिक होता है, तो इसमें इसके सामने आर आएगा। आपका डिश एंटेना जो होता है वो हाई डायरेक्शन होता है, इसके सामने पी आएगा। और आपका यागी उडा जो होता है उसमें एंड फायर एरे होता है, तो इसके सामने क्यू आएगा। हाँ, सो वन आर टू पी और मतलब आपका थ्री, आप देखो तो मतलब थ्री क्या होना चाहिए, क्यू होना चाहिए, तो आपका ऑप्शन बी जो होगा ये बिल्कुल सही होगा। ठीक है, so this all about this question paper solution of JTO LIC 2022। मैंने आपको पूरा डिटेल बताया, आपको कहाँ पे मतलब जो है आप मतलब ग्रीवेंसेस करना है तो कर सकते हो, ये भी मैंने आपको पूरा डिटेल में बताया। अगर आपको मेरे PAPER सॉल्यूशंस अच्छे लग रहे हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताना, इस वीडियो को लाइक कर देना। और सब में आपको ऐसा लग रहा है कि देखो मैंने आपको बताया ऑलमोस्ट अगर आप काउंट करने जाओगे तो ऑलमोस्ट 55 Question ऐसे हैं जो मैंने आपको पहले बताए हुए हैं कॉन्सेप्ट, या तो डायरेक्टली उठा के पूछ लिए है, वैसे Question है। हाँ।
सो ऑलमोस्ट 55 Question ये टेक्निकल में मैंने आपको बताया, ऑलमोस्ट अराउंड 20 Question जो है नॉन टेक में। अगर इंग्लिश का भी एनालिसिस करोगे, हालांकि हमने सॉल्व नहीं किया है वो मतलब डिटेल में तो आप नहीं बता रहा हूँ, लेकिन आप एनालिसिस करोगे तो इंग्लिश में भी काफ़ी सारे Question रिपीटेड पूछ लिए हैं। हाँ, सो आपका इंग्लिश और आपका जीके का तो पूरा ट्वेंटी ट्वेंटी मतलब 22 का मतलब जो PAPER था 90 Question वहीं से पूछ लिए थे। तो मैं आपको बता रहा था ऑलमोस्ट आपका ऑलमोस्ट 70 टू 75 मार्क का जो था पूरा पूरा PAPER की बात करो तो उसमें से क्या है रिपीटेड है। तो ये होपफुली आपको PAPER इजी भी लगा होगा, सब लोग जो है एग्जाम क्वालिफाई कर लोगे। और डिटेल एनालिसिस जो है मतलब आपका कट ऑफ के बारे में, हाँ उसके लिए मैंने गूगल फॉर्म बनाया हुआ है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो अगर आपका जो भी इस प्रोविजनल आंसर की और जो मैं आपको बताया उसके अकॉर्डिंग जो भी आपके मार्क बन रहे हैं वो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, या तो गूगल फॉर्म में जो है वो फिल कर दो। तो उसके बेस पे जो है जल्द ही मैं आपको एक कट ऑफ क्या हो सकता है आपका, मतलब एक जो अप्रोक्सीमेशन, देखो आपका जो है कट ऑफ डिसाइड करना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि अलग अलग सर्कल में वैकेंसी अलग अलग है, किसने कहाँ से अप्लाई किया एग्जैक्टली हमें पता नहीं है। सो बहुत ही मुश्किल है, लेकिन थोड़ा बहुत एवरेज रफ आइडिया आपको आ जाए इसके लिए मैं आपको एक वीडियो बना के दूंगा। सो सब लोग डेटा फिल करना, मतलब मैक्सिमम 100 रिस्पॉन्स आ जाएंगे, मतलब मिनिमम, हाँ तो उतने तो चाहिए। तो एक मतलब सर्वे टाइप है जो मतलब वो कहता है ना, वो क्या कहते हैं मतलब प्री पोल, हाँ जैसे इलेक्शन में होता है वैसा एग्जिट पोल, हाँ तो एग्जिट पोल जो है इसकी हम बात करेंगे, तो उसका भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा। लेकिन पहले उस गूगल फॉर्म में सारा डेटा जो है डाल देना। और अगर आपको ऐसा लगा है कि किसी ना किसी वे में, हाँ देखो 55 Question मतलब बहुत ज़्यादा होता है, इतने मार्क्स अगर आपके आ रहे हैं अराउंड 80 मार्क, तो हो सकता है कि मतलब आपका एग्जाम भी क्वालिफाई इजीली हो जाएगा। हाँ सिर्फ प्रीवियस PAPER सॉल्व करके ही आप एग्जाम क्वालिफाई मतलब कर लिए, ऐसा भी आप कह सकते हो। सो अगर आपको ऐसा लगा है कि मैंने आपको किसी ना किसी वे में हेल्प किया है तो सब्सक्राइबर जो है वो बने रहे ना, अपने फ्रेंड्स, अपने कलीग्स या आपके मतलब जो रेफरेंस में जहाँ भी आपके पास तो मतलब स्टूडेंट हो जो इंजीनियरिंग पढ़ रहे हो, जो Soft branch जो है उसका कोई ब्रांच है और इंजीनियरिंग जो ऑलरेडी कर रहे हैं, तो उससे भी सब्सक्राइब करवाना। और अगर आपको मेरे चैनल के वीडियो से अच्छे लग रहे हैं तो लोगों के साथ, सबके साथ शेयर भी करना, ठीक है। मिलते हैं फिर, thank you very much.